नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं GK GS के 40 महत्वपूर्ण प्रश्नों को दोस्तों, ठीक है। अगर आप Bihar Daroga, BPSC, NTPC, ALP, RPF या भी कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, ठीक है। आज हम इस वीडियो टोटल 40 प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। अगर आपको दोस्तों इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दिया हूँ टेलीग्राम चैनल का, आप वहाँ जाकर ज्वाइन करके पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज का सबसे पहला सवाल दोस्तों। आज का सबसे पहला सवाल है कि टिहरी बांध किस नदियों के संगम पर स्थित है। याद रखिएगा कि टिहरी बांध जो है ये भागीरथी, ठीक है, भागीरथी एवं भिलंगना नदियों के संगम पर स्थित है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि भिलंगना नदी को दोस्तों भीलगंगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा भिलंगना नदी को भीलगंगा नदी के नाम से भी जाना जाता है। सबसे पहले बात करेंगे कि टिहरी बांध दोस्तों किस राज्य में है, याद रखिएगा कि टिहरी बांध दोस्तों ये उत्तराखंड में, किस राज्य में है? उत्तराखंड, ठीक है। अगर बात करते हैं कि उत्तराखंड का स्थापना कब हुआ था, याद रखिएगा कि उत्तराखंड का स्थापना हुआ था 9 नवंबर 2000 ईस्वी को, ठीक है, 9 नवंबर 2000 ईस्वी को दोस्तों उत्तराखंड का स्थापना हुआ था, ठीक है। टिहरी बांध जो दोस्तों ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है, ये आपको ध्यान रखना है कि भारत का सबसे ऊंचा बांध, ठीक है दोस्तों, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? सबसे ऊंचा बांध दोस्तों, ठीक है। बात करते हैं भारत का सबसे ऊंचा बांध, तो दोस्तों टिहरी बांध है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं दोस्तों कि टिहरी बांध की ऊंचाई कितनी है दोस्तों, याद रखिएगा इसकी जो ऊंचाई है ये 260.5 मीटर है। कितना है? 260.5 मीटर टिहरी बांध की ऊंचाई है, ठीक है। उत्तराखंड का स्थापना 9 नवंबर 2000 ईस्वी को हुआ था और टिहरी बांध जो है ये किस नदी पर है? भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर स्थित है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल आपके सामने क्या कर रहा है, देखिए दोस्तों, अगला सवाल आपके सामने है दूसरा नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। दूसरा नंबर सवाल क्या कर रहा है दोस्तों आपके सामने कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा देश 1915 में ब्रिटेन के खिलाफ केंद्रीय बलों में शामिल हुआ दोस्तों। याद रखिए कौन सा देश शामिल हुआ था दोस्तों? बुल्गारिया हुआ था, ठीक है। कौन सा देश? बुल्गारिया, ठीक है। बुल्गारिया की राजधानी क्या होता है दोस्तों? याद रखिएगा बुल्गारिया एक देश है जिसकी राजधानी सोफिया होता है। क्या होता है? सोफिया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि जर्मनी की राजधानी दोस्तों क्या होता है, तो बर्लिन होता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जर्मनी की राजधानी क्या होता है? बर्लिन। अमेरिका की राजधानी दोस्तों वाशिंगटन डीसी, ठीक है, क्या होता है? वाशिंगटन, ठीक है, वाशिंगटन डीसी होता है। डीसी का मतलब क्या होता है? डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया होता है। क्या होता है? डीसी का मतलब डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं वाशिंगटन डीसी जो है दोस्तों ये पोटोमेक नदी के किनारे स्थित है, पोटोमेक नदी के किनारे स्थित है, याद रखिएगा। पोटोमेक नदी के किनारे कौन सा स्थित है? वाशिंगटन डीसी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अमेरिका राजधानी क्या है? वाशिंगटन डीसी। अगर बात करते हैं फ्रांस राजधानी क्या है दोस्तों? पेरिस, ठीक है। और पेरिस जो है दोस्तों ये सीन नदी के किनारे स्थित है। पेरिस जो है ये सीन नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो सवाल क्या था कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा देश, तो बुल्गारिया जो है दोस्तों ये 1915 में ब्रिटेन के खिलाफ केंद्रीय बलों में शामिल हुआ था। अगर बात करते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था ये 1914 से लेकर 1918 तक हुआ था। कब से कब तक हुआ था? 1914 से लेकर 1918 तक प्रथम विश्व युद्ध हुआ था।
प्रथम विश्व युद्ध में दोस्तों कितना देश भाग लिया था? इसमें टोटल जो देश भाग लिया था दोस्तों 36 देश भाग लिया था। कितना देश? तो 36 देश भाग लिया था दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था? याद रखिएगा दोस्तों कि ऑस्ट्रिया के जो राजकुमार थे, ठीक है, उनका नाम था फर्डिनेंड और उनकी पत्नी सोफिया, दोनों को दोस्तों हत्या कर दिया गया था, जिसकी वजह से यह प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। सेरोजोवा हत्याकांड था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा देश? तो बुल्गारिया, जिसकी राजधानी क्या होता है बुल्गारिया का? तो दोस्तों सोफिया होता है। क्या होता है? सोफिया। अच्छा, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ था? 1914 से लेकर 1918 तक, यानी कि चार साल तक लड़ा गया था ये युद्ध। कितना साल तक? चार साल तक। अगर बात करते हैं कि अमेरिका जो है दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ था? अमेरिका जो शामिल हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है, ये 1917 में शामिल हुआ था, ठीक है। अमेरिका जो है प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ था? 1917 में शामिल हुआ था। क्यों शामिल हुआ था? क्योंकि अमेरिका के जहाज पर हमला कर दिया गया था, ठीक है। और दोस्तों जर्मनी भी क्या किया था? जर्मनी भी शामिल हो गया था। इसने क्या किया जर्मनी ने? तो याद रखिएगा कि जर्मनी ने फ्रांस और रूस पर आक्रमण कर दिया था, जिसकी वजह से जर्मनी भी इस युद्ध में शामिल हो गया था, ठीक है। जर्मनी राजधानी क्या होता है? बर्लिन, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखिएगा दोस्तों, अगला सवाल आपके सामने क्या कह रहा है? अगला सवाल आपके सामने है थ्री नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। थ्री नंबर सवाल दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। थ्री नंबर सवाल है कि प्रत्येक राज्य से राज्यसभा के लिए चुने जाने वाले, ठीक है, सदस्यों की संख्या किस अनुसूची द्वारा निर्धारित की जाती है दोस्तों, ठीक है। यानी मेन रूप से सवाल पूछा है कि प्रत्येक राज्य से राज्यसभा के लिए, किसके लिए दोस्तों? यहाँ पे राज्यसभा के लिए बात कर रहा है। तो राज्यसभा का जो उल्लेख रूप से मेन रूप से किया गया है ये चौथी अनुसूची में किया गया है दोस्तों, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर अनुसूची की बात करते हैं दोस्तों कि वर्तमान में कितनी अनुसूची है दोस्तों, याद रखिएगा कि वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है, तो अनुसूची है दोस्तों बारह अनुसूची। कितनी अनुसूची है? बारह, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। पहली अनुसूची में क्या है दोस्तों? संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र। क्या है? संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, ठीक है, याद रखिएगा उसके राज्य क्षेत्र दोस्तों प्रथम अनुसूची में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं चौथी अनुसूची में क्या है? राज्यसभा का उल्लेख किया गया। चौथी अनुसूची क्या है? राज्यसभा का उल्लेख किया गया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि पांचवी अनुसूची में क्या है, तो पांचवी अनुसूची दोस्तों अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का उल्लेख किया गया, ठीक है, अनुसूचित, ठीक है, अनुसूचित जाति, ठीक है, याद रखिएगा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, ठीक है, अनुसूचित जनजाति का उल्लेख किया गया, ये आपको ध्यान रखना है, यानी कि S T, S C S T का उल्लेख किया गया है, एस सी एवं एस टी का उल्लेख किया गया दोस्तों, खासकर किसमें, तो पांचवी अनुसूची में उल्लेख किया गया, ठीक है। दसवीं अनुसूची की अगर बात करते हैं इसमें दोस्तों दल बदल कानून है, ये आपको ध्यान रखना है, दल बदल कानून, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। दल बदल कानून का जो उल्लेख किया गया किसमें किया गया है, तो दसवीं अनुसूची में किया गया। देखिए प्रथम अनुसूची में क्या है दोस्तों, तो प्रथम अनुसूची में संघ और उसके राज्य क्षेत्र। द्वितीय अनुसूची में क्या है, तो वेतन एवं भत्ते है। द्वितीय अनुसूची में क्या है, वेतन और भत्ते। तृतीय अनुसूची में दोस्तों शपथ है, ठीक है। चौथी अनुसूची बता दिए दोस्तों क्या है, राज्यसभा। पांचवी अनुसूची अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति का उल्लेख किया गया है। छठी की बात करते हैं दोस्तों, छठी में खास करके पूर्वोत्तर भारत के चार राज्यों का उल्लेख किया गया, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। यानी छठी अनुसूची में पूर्वोत्तर के चार राज्यों का उल्लेख किया गया, कौन कौन सा? तो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। अगर बात करते हैं कि सातवीं अनुसूची में दोस्तों, तो सातवीं अनुसूची में तीन सूची का उल्लेख किया गया दोस्तों, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, तीनों सूची का उल्लेख दोस्तों सातवीं अनुसूची में किया गया है। आठवीं अनुसूची में दोस्तों बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया। याद रखिएगा कि आठवीं अनुसूची में दोस्तों कितने भाषाओं का, तो बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाईस भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में किया गया है। नौवीं अनुसूची की बात करते हैं दोस्तों, नौवीं अनुसूची में दोस्तों भूमि सुधार का उल्लेख किया गया है, ठीक है। भूमि सुधार ये जो है नौवीं अनुसूची में किया गया है। और दसवीं की बात करते हैं दोस्तों, दल बदल कानून हो गया। ग्यारहवीं अनुसूची में क्या है, पंचायती राज, और बारहवीं अनुसूची में नगर पालिका, ठीक है। ये टोटल बारह अनुसूची है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो सवाल क्या था कि राज्यसभा के लिए दोस्तों, तो चौथी अनुसूची में किसका उल्लेख किया गया है, राज्यसभा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल देखिएगा दोस्तों, फोर नंबर सवाल देखिए। फोर नंबर सवाल क्या कर आपके सामने, फोर नंबर सवाल है कि आयरन, ठीक है, आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है दोस्तों? तो आयरन की कमी से दोस्तों एनीमिया रोग होता है। कौन सा रोग होता है? एनीमिया। देखिए आयरन का संकेत क्या होता है? आयरन को दोस्तों क्या कहा जाता है? लोहा, ठीक है। लोहा का संकेत क्या होता है? एफ ई होता है दोस्तों। क्या होता है? F E. इसका जो परमाणु संख्या होता है दोस्तों छब्बीस होता है। कितना होता है? छब्बीस, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि बेरी बेरी रोग किस विटामिन कमी के कारण होता है, तो बेरी बेरी विटामिन बी वन की कमी से होता है, ठीक है। अगर बात करते हैं कि विटामिन बी वन की कमी से दोस्तों कौन सा रोग होता है, तो बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम होता है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है, ये थायमीन होता है। क्या होता है? थायमीन जो होता है दोस्तों विटामिन बी वन का रासायनिक नाम होता है। स्कर्वी की बात करते हैं दोस्तों, याद रखिएगा विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है। अगर बात करते हैं कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो विटामिन सी की कमी से दोस्तों स्कर्वी रोग होता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कि विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है, याद याद रखिएगा दोस्तों, विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, ठीक है। क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत क्या माना जाता है, तो विटामिन सी का जो सर्वोत्तम स्रोत माना जाता है वह दोस्तों आंवला। क्या है? आंवला जो है ये विटामिन सी का सर्वसे सर्वोत्तम स्रोत माना जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि एनीमिया रोग दोस्तों याद रखिएगा आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? एनीमिया रोग होता है। और मधुमेह याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी से अगर बात करते हैं कि इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। मधुमेह को दोस्तों क्या कहा जाता है? डायबिटीज भी कहा जाता है, ठीक है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? एनीमिया रोग होता है, ठीक है। चलिए विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग यानी मसूड़ों से खून निकलना, विटामिन सी का रासायनिक नाम ascorbic acid, vitamin B one का रासायनिक नाम थायमिन होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं जैसे कि विटामिन ए की बात करेंगे, ठीक है, तो विटामिन ए की अगर बात करते हैं, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल होता है, ठीक है। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी होता है, ठीक है। विटामिन सी हो गया। विटामिन डी की अगर बात करते हैं तो विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है?
कैल्सीफेरॉल होता है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है जो बच्चों में होता है, ठीक है, याद रखिएगा। और विटामिन अगर बात करते हैं विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है, तो विटामिन ई की कमी से दोस्तों बांझपन होता है, महिलाओं में होता है। विटामिन ई का जो रासायनिक नाम होता है टेकोफेरॉल होता है। और विटामिन बी ट्वेल्व बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम साइलोकोबालामिन होता है। सबसे ज्यादा कोबाल्ट किस विटामिन पाया जाता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व में सबसे ज्यादा कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखते हैं, फाइव नंबर सवाल दोस्तों, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों फाइव नंबर सवाल क्या कह रहा है। फाइव नंबर सवाल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल है दोस्तों फाइव नंबर सवाल देखिएगा। फाइव नंबर सवाल है कि भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश के मध्य से नहीं गुजरती है। क्या पूछ रहा है दोस्तों कि भूमध्य रेखा दोस्तों किस देश से नहीं गुजरती है। देखिए ब्राजील से होकर गुजरती है दोस्तों, सोमालिया से होकर गुजरती है, भारत से होकर दोस्तों नहीं गुजरती। या, याद रखिएगा क्या पूछ रहा है कि भारत किस देश से नहीं गुजरती है, तो भारत से नहीं गुजरती है दोस्तों भूमध्य रेखा। याद रखिए दोस्तों, देखिए भारत से कर्क रेखा होकर गुजरती है, ठीक है, कर्क रेखा भारत के बीचों बीच होकर गुजरती है, कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, लेकिन भूमध्य रेखा भारत से नहीं गुजरती है, ठीक है। और दोस्तों केन्या से भी होकर गुजरती है, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे कि ब्राजील की राजधानी क्या होता है। याद रखिएगा कि ब्राजील की राजधानी दोस्तों ब्राजीलिया होता है। क्या होता है, ब्राजीलिया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि सोमालिया की राजधानी क्या होता है दोस्तों, मोगादिशु, ये आपको ध्यान रखना है कि मोगा जो दिशु होता है ये सोमालिया की राजधानी होता है, ठीक है। केन्या की राजधानी क्या होता है दोस्तों, नैरोबी होता है, ठीक है, नैरोबी, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए टोटल दोस्तों भूमध्य रेखा से होकर कितने देश गुजरता है, तो टोटल तेरह देश दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि भूमध्य रेखा जो है टोटल तेरह देशों से होकर गुजरता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे, देखिए यहाँ पे समझते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि भूमध्य रेखा तीन महाद्वीप, कौन कौन सा महाद्वीप दोस्तों, देखिए यहाँ पे भूमध्य रेखा जो दोस्तों मेन रूप से तीन महाद्वीप से होकर गुजरता है। कौन कौन से महाद्वीप है, दक्षिण अमेरिका हो गया, ठीक है, अफ्रीका हो गया दोस्तों, वो एक एशिया से गुजरता है, ठीक है। यानी पहले बात करेंगे कि भूमध्य रेखा कितने महाद्वीप से होकर गुजरता है, तो तीन महाद्वीप। सबसे पहले आपको पता होगा कि टोटल कितने महाद्वीप है, सात महाद्वीप है। तो भूमध्य रेखा तीन महाद्वीप से गुजरता है, कौन कौन सा, दक्षिण अमेरिका, ठीक है, अफ्रीका और एशिया से होकर गुजरता है दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करेंगे कि भूमध्य रेखा जो दोस्तों ये तेरह देश से गुजरता है, कौन से कौन से तेरह देश, देखिए दोस्तों इक्वाडोर, इक्वाडोर का राजधानी याद रखना दोस्तों, इक्वाडोर की राजधानी क्विटो होता है। क्या होता है, क्विटो, ठीक है, क्विटो जो होता है ये इक्वाडोर की राजधानी होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इक्वाडोर हो गया दोस्तों, कोलंबिया हो गया, ठीक है, ब्राजील दोस्तों, ठीक है, साओ टोम, याद रखिएगा साओ टोम और प्रिंसेप, ये टोटल कितना, फिर दोस्तों गैबोन से होकर गुजरता है, ठीक है, कांगो गणराज्य से होकर गुजरता है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा कांगो का लोकतांत्रिक गणराज्य युगांडा से होकर गुजरता है, ठीक है, याद रखिएगा युगांडा की राजधानी क्या होता है, तो कंपाला होता है। क्या होता है, कंपाला, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, युगांडा की राजधानी कंपाला। अभी हम बताए दोस्तों केन्या से होकर गुजरता है, केन्या की राजधानी क्या होता है, नैरोबी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों।
सोमालिया की राजधानी दोस्तों क्या होता है, अभी बताए थे, मोगादिशु, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। मोगादिशु जो होता है ये सोमालिया की राजधानी होता है दोस्तों, और किससे, मालदीव से गुजरता है, जिसका राजधानी क्या होता है, माले, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। एक है दोस्तों इंडोनेशिया से होकर गुजरता है, इसका राजधानी क्या होता है दोस्तों, जकार्ता, ठीक है, और जकार्ता में दोस्तों आसियान का मुख्यालय स्थित है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। एक और देश है कीबी किरीबाती, टोटल तेरह देशों से गुजरती है भूमध्य रेखा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। भूमध्य रेखा किस नदी को दो बार काटती है दोस्तों, तो भूमध्य रेखा जो है ये कांगो नदी को दो बार काटती है, ठीक है, भूमध्य रेखा कांगो नदी को दो बार काटती है दोस्तों। मकर रेखा लिम्पोपो नदी को दो बार काटती है और कर्क रेखा माही नदी को दो बार काटती है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो भूमध्य रेखा तीन महाद्वीप से गुजरती है, कौन कौन सा, दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका और एशिया। भूमध्य रेखा तेरह देश से गुजरती है, कौन कौन सा देश है, Ecuador, Colombia, Brazil, Sao Tome और प्रिंसेप, ये एक देश है दोस्तों, गैबोन, ठीक है। उसके बाद कांगो गणराज्य, कांगो का लोकतांत्रिक गणराज्य से गुजरती है, ठीक है। उसके बाद Uganda, Kenya, Somalia, Maldives, Indonesia और दोस्तों किरीबाती से होकर गुजरती है भूमध्य रेखा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल आपके सामने क्या कह रहा है, देखिएगा, सिक्स नंबर सवाल है दोस्तों आपके सामने। देखिए सिक्स नंबर सवाल क्या कह रहा है, सिक्स नंबर सवाल है दोस्तों कि किस वर्ष में केंद्र सरकार ने रेल बजट, ठीक है, रेल बजट को दोस्तों आम बजट के साथ मिला दिया। याद रखिएगा कि रेल बजट को आम बजट के साथ किस वर्ष मिला दिया था, तो 2017 में मिला दिया। कब मिला दिया था, 2017। 2015 में दोस्तों याद रखिएगा किसका स्थापना हुआ था, नीति आयोग का स्थापना कब हुआ था, तो नीति आयोग का जो स्थापना हुआ था याद रखिएगा योजना आयोग की जगह पर दोस्तों नीति आयोग का स्थापना हुआ था एक जनवरी 2015 में हुआ था। इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं, इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं, प्रधानमंत्री, ठीक है, भारत के प्रधानमंत्री होते हैं दोस्तों इसके अध्यक्ष पीएम यानी कि प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं कि नीति यानी कि योजना आयोग की जगह पे कौन सा आयोग आया था, नीति आयोग, ठीक है। योजना आयोग का स्थापना कब हुआ था, पंद्रह मार्च 1950 में हुआ था। ये आपको ध्यान रखना है कि योजना आयोग का जो स्थापना हुआ था, योजना आयोग का, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, योजना आयोग का स्थापना कब हुआ था, तो पंद्रह मार्च 1950 को हुआ था, ठीक है, 1950 को, पंद्रह मार्च 1950 को योजना आयोग का स्थापना हुआ था। और योजना आयोग के जगह दोस्तों कौन सा आयोग आया है, तो नीति आयोग आया है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो किस वर्ष में, तो 2017 में दोस्तों केंद्र सरकार ने रेल बजट को आम बजट के साथ मिला दिया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, सेवन नंबर सवाल देखिए दोस्तों, सेवन नंबर सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए दोस्तों सेवन नंबर सवाल देखते हैं। सेवन नंबर सवाल आपके सामने कह रहा है कि कृष्णदेव रॉय, ठीक है, अपनी माता के नाम पर विजयनगर के समीप को किस नगर की, किस उपनगर की स्थापना की, ठीक है, याद रखिएगा सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। सवाल है कि कृष्णदेव रॉय ने अपनी माता के नाम पर, ठीक है, विजयनगर के समीप को विजयनगर समीप किस उपनगर की स्थापना की थी? या पूछा किस उपनगर की स्थापना की थी दोस्तों, तो याद रखिएगा ये उपनगर का नाम है नगलपुरम उपनगर, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। देखिए कृष्ण देवराय दोस्तों ये महानतम, कृष्ण देवराय को दोस्तों बहुत महानतम शासक माना जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं यहाँ पे याद रखिए दोस्तों कि विजयनगर साम्राज्य का स्थापना किसने किया था, सवाल पूछेगा कि बताइए विजय, ठीक है, विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य का स्थापना किसने किया था दोस्तों, तो याद रखिएगा 1336 में किया था। किसने किया था, तो हरिहर एवं बुक्का, ठीक है, हरिहर एवं बुक्का दो भाई ने मिलकर किया था, ये आपको ध्यान रखना है। हरिहर एवं बुक्का दो भाई ने मिलकर, ठीक है, किसका स्थापना किया था, तो विजयनगर साम्राज्य का स्थापना किए थे 1336 में, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। और कृष्ण देवराय जो दोस्तों याद रखिएगा ये मेन रूप से बहुत महानतम शासक माना जाता है, यानी उस समय के, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों हम्पी की राजधानी कहाँ थी, यानी विजयनगर साम्राज्य की जो राजधानी थी मेन रूप से वो हम्पी थी, और हम्पी वर्तमान में कहाँ पड़ता है, ये दोस्तों कर्नाटक में पड़ता है। कहाँ पड़ता है, कर्नाटक, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। तो सेवन का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखेंगे। देखिए दोस्तों अगला एट नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। एट नंबर सवाल क्या कर आपके सामने, एट नंबर सवाल है कि जैन धर्म का तेईसवां तीर्थंकर कौन था दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। तेईसवां तीर्थंकर की बात करते हैं तो याद रखिए दोस्तों वो पार्श्वनाथ थे। कौन थे, पार्श्वनाथ। और पार्श्वनाथ को दोस्तों सांपों का देवता भी कहा जाता है। याद रखिएगा कि सांपों का देवता किसे कहा जाता है, तो सांपों का देवता दोस्तों पार्श्वनाथ को कहा जाता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। ऋषभ देव दोस्तों ये क्या थे, तो याद रखिएगा दोस्तों ऋषभ देव के अगर बारे में बात करते हैं जैन धर्म के संस्थापक थे, ठीक है। जैन धर्म के संस्थापक कौन थे, तो जैन धर्म के संस्थापक याद रखिएगा कि जैन धर्म के जो संस्थापक थे वो कौन थे, ऋषभ देव। और ऋषभ देव दोस्तों याद रखिएगा ये प्रथम तीर्थंकर हुए, ठीक है, प्रथम तीर्थंकर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, प्रथम तीर्थंकर दोस्तों, ठीक है। प्रथम तीर्थंकर कौन थे, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव हुए दोस्तों, ठीक है। और जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन हुए, पार्श्वनाथ, जिनको सांपों का देवता भी कहा जाता है, याद रखिएगा। देखिए महावीर स्वामी, देखिए सबसे महानतम माना जाता है दोस्तों जैन धर्म का जो चौबीसवां तीर्थंकर है महावीर स्वामी, याद रखिएगा दोस्तों जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन थे, सवाल पूछेगा कि जैन धर्म के, ठीक है, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, वास्तविक संस्थापक थे कौन, संस्थापक, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी को माना जाता है दोस्तों, ये चौबीसवें तीर्थंकर थे, ठीक है, चौबीसवें तीर्थंकर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। चौबीसवें तीर्थंकर कौन हुए, महावीर स्वामी, इनको जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं दोस्तों, देखिए अरिष्टनेमी दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है, अरिष्टनेमी को भगवान कृष्ण का संबंधी भी माना जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है कि भगवान कृष्ण का संबंधी किन्हें माना जाता है, तो अरिष्टनेमी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं यहाँ पे समझिएगा दोस्तों अगर थोड़ा सा कि अरिष्टनेमी जो है ये जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर है, क्या तीर्थंकर है, बाईसवें, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं दोस्तों महावीर स्वामी का, इनका अगर बात करते हैं देखिए इनका जन्म कब हुआ था दोस्तों, महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था ये आपको ध्यान रखना है। इनका जो जन्म हुआ था ये 540 ईसा पूर्व में हुआ था इनका जन्म, किनका, महावीर स्वामी का। और इनका जो मृत्यु हुआ था वो चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुआ था, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुआ था दोस्तों। कहाँ हुआ था? तो पावापुरी में हुआ था। इनका मृत्यु कहाँ हुआ था? पावापुरी में हुआ था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कुंडग्राम में इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम वैशाली में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा, कुंडग्राम वैशाली में इनका जन्म हुआ है दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, कुंडग्राम वैशाली में दोस्तों, ठीक है। किनका जन्म हुआ था? तो महावीर स्वामी का। कब हुआ था? 540 ईसा पूर्व में। मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में, कहाँ? पावापुरी में हुआ था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। रिजु पालिका नदी के किनारे दोस्तों इनको ज्ञान की प्राप्ति हुआ था महावीर स्वामी को, ठीक है, याद रखिएगा। और जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किन्हें माना जाता है? तो महावीर स्वामी को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ये चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे दोस्तों हम लोग। अगला सवाल आपके सामने है नाइन नंबर सवाल, देखिए, ठीक है, नाइन नंबर सवाल देखेंगे दोस्तों, क्या कह रहा है। नाइन नंबर सवाल आपके सामने है कि सोन नदी का उद्गम स्थल कहाँ है दोस्तों, याद रखिएगा, तो अमरकंटक की पहाड़ी से है, ठीक है। देखिए अमरकंटक की पहाड़ी से दोस्तों दो नदी निकलती है, एक सोन नदी निकलती है, ठीक है, एक दोस्तों नर्मदा नदी निकलती है। सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है और दोस्तों नर्मदा नदी भी जो है, नर्मदा नदी ये भी कहाँ से निकलती है? तो ये भी दोस्तों अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है, ठीक है। त्र्यंबकम की पहाड़ी से दोस्तों कौन सी नदी निकलती है, याद रखिएगा, ठीक है, नासिक के त्र्यंबकम की पहाड़ी से दोस्तों गोदावरी नदी निकलती है। कौन सी नदी? गोदावरी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? इसे दोस्तों गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वृद्ध गंगा भी कहा जाता है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। गोदावरी नदी की जो लंबाई है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है, ये चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। कितना है? गोदावरी नदी की लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि तिब्बत के मानसरोवर झील से दोस्तों कौन कौन सी नदी निकलती है, याद रखिएगा। सबसे पहले बात करेंगे कि सतलज नदी दोस्तों, सतलज नदी जो है यहीं से निकलती है तिब्बत के मानसरोवर झील से। उसके बाद दोस्तों सिंधु नदी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, सिंधु नदी दोस्तों यहीं से निकलती है। उसके बाद दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी की अगर हम बात करते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी की अगर बात करते हैं दोस्तों, ये भी यहीं से निकलती है तिब्बत के मानसरोवर झील से। यानी तीन नदी का जो उद्गम जो होता है लगभग यहीं से होता है दोस्तों, तिब्बत के मानसरोवर झील से सतलज नदी। सिंधु नदी की लंबाई कितना है दोस्तों, याद रखिएगा, सिंधु नदी की लंबाई है दोस्तों अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर, ठीक है, अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर सिंधु नदी की लंबाई है। और उनतीस सौ किलोमीटर दोस्तों, नाइन उनतीस सौ किलोमीटर ये ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं कि सोन नदी का जो उद्गम स्थल कहाँ है, ये दोस्तों अमरकंटक की पहाड़ी से है सोन नदी, ठीक है। और दोस्तों नर्मदा नदी भी यहीं से निकलती है अमरकंटक की पहाड़ी से। त्र्यंबकम की पहाड़ी से दोस्तों गोदावरी नदी निकलती है, ठीक है। त्र्यंबकम की पहाड़ी यानी गोदावरी नदी जो मेन रूप से निकलती है वो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के नासिक के त्र्यंबकम के पहाड़ी से निकलती है, ठीक है। कौन सी नदी? तो गोदावरी नदी, जिसकी लंबाई है दोस्तों चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर।
गोदावरी नदी को दोस्तों वृद्ध गंगा भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अमरकंटक की पहाड़ी से सोन नदी और नर्मदा नदी। तिब्बत के मानसरोवर झील से तीन नदी निकलती है, सतलज नदी दोस्तों, ठीक है, सिंधु नदी दोस्तों याद रखिएगा, सिंधु नदी बाय अट्ठाईस सौ किलोमीटर सिंधु नदी जाकर कहाँ गिरती है ये दोस्तों सतलज दोस्तों याद रखिएगा सिंधु की सहायक नदी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। सतलज जो है सिंधु में जाकर मिल जाती है। सिंधु की पांच सहायक नदी है, सतलज, चेनाब, रावी, ब्यास, ठीक है, और झेलम। टोटल पांच नदी है सिंधु की सहायक नदी है। सबसे ज्यादा सहायक नदी कौन सा है? चेनाब है, ठीक है। और ब्रह्मपुत्र नदी दोस्तों जिसकी लंबाई है उनतीस सौ किलोमीटर, ये तिब्बत के मानसरोवर झील से निकलती है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, दस नंबर सवाल देखिएगा। देखिए दोस्तों दस नंबर सवाल क्या कह रहा है आपके सामने, दस नंबर सवाल है कि भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है दोस्तों। ये याद रखिएगा सतलज नदी पर। अभी हम बताए थे कि सतलज नदी जो निकलती है ये वो तिब्बत के मानसरोवर झील से निकलती है, और सतलज नदी पर दोस्तों भाखड़ा नांगल बांध परियोजना, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि चेनाब नदी दोस्तों किसकी सहायक नदी है, अभी बताए थे कि सिंधु की पांच सहायक नदी है दोस्तों, ठीक है, कौन कौन सा, तो सतलज, चेनाब, रावी, ब्यास और चेनाब दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। तो चेनाब जो है दोस्तों ये सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है, याद रखिएगा, सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी, ठीक है, सबसे बड़ी सहायक नदी दोस्तों कौन है, वो है दोस्तों चेनाब नदी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि तुलबुल परियोजना दोस्तों किस नदी पर है, तो तुलबुल जो परियोजना है ये आपको ध्यान रखना है, वो तुलबुल परियोजना दोस्तों किस नदी पर है, वो दोस्तों झेलम नदी पर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तुलबुल दोस्तों परियोजना, ठीक है, याद रखिएगा, तिलबुल जो परियोजना है, तिलबुल परियोजना ये किस नदी पर है दोस्तों, ये है झेलम नदी पर। मेन रूप से कहाँ बहती है, तो जम्मू कश्मीर बहती है दोस्तों मेन रूप से झेलम नदी, ठीक है। श्रीनगर, श्रीनगर जो है दोस्तों वो झेलम नदी के किनारे ही स्थित है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि रावी दोस्तों क्या है, ये भी दोस्तों सिंधु की सहायक नदी है, ठीक है, सिंधु की पांच सहायक नदी। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है, सतलज नदी पर है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, ग्यारह नंबर सवाल देखिए, झीलों का देश किसे कहा जाता है दोस्तों। सवाल है कि झीलों का देश किसे कहा जाता है, याद रखिएगा झीलों का देश कहा जाता है फिनलैंड को, ठीक है, फिनलैंड को दोस्तों झीलों का देश कहा जाता है। फिनलैंड की राजधानी क्या है दोस्तों, याद रखिएगा, देखिए फिलीपींस की राजधानी क्या होता है, मनीला, फिलीपींस की राजधानी मनीला, लेकिन फिनलैंड की जो राजधानी होता है दोस्तों हेलसिंकी होता है। क्या होता है, हेलसिंकी, ठीक है, याद रखिएगा हेलसिंकी जो होता है दोस्तों फिनलैंड की राजधानी होता है। केन्या की राजधानी दोस्तों क्या होता है, नैरोबी, बताए थे कि नैरोबी जो होता है दोस्तों केन्या की राजधानी होता है, याद रखिएगा। सोमालिया की राजधानी दोस्तों मोगादिशु होता है, अभी बताए थे मोगादिशु, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं देखिए चेक गणराज्य की राजधानी क्या होता है, प्राग, ठीक है, प्राग होता है दोस्तों चेक गणराज्य की राजधानी होता है। तो झीलों का देश किसे कहा जाता है, फिनलैंड को दोस्तों झीलों का देश कहा जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे, बारह नंबर सवाल देखिएगा। देखिए दोस्तों बारह नंबर सवाल की बात करते हैं कि भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था दोस्तों, याद रखिएगा तो जेम्स वॉट ने, ठीक है, जेम्स वॉट ने दोस्तों भाप इंजन का आविष्कार किया था। माइकल फैराडे दोस्तों विद्युत विद्युत, ठीक है, याद रखिएगा विद्युत मोटर, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट, विद्युत मोटर का आविष्कार किया था, याद रखिएगा विद्युत मोटर दोस्तों, विद्युत मोटर का जो आविष्कार किया था किसने किया था, तो माइकल फैराडे ने किया था दोस्तों। रूडोल्फ डीजल की बात करते हैं तो डीजल इंजन का आविष्कार किया था, ठीक है, डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था, तो डीजल इंजन का आविष्कार किया था दोस्तों रूडोल्फ डीजल ने डीजल इंजन का आविष्कार किया था। चार्ल्स बेबेज दोस्तों कंप्यूटर के आविष्कारक है, कंप्यूटर के अब इस कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है, चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पिता कहा जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। रॉन्टजेन ने दोस्तों एक्सरे का खोज किए थे, याद रखिएगा एक्सरे, ये आपको ध्यान रखना है कि एक्सरे का खोज किसने किया था, रॉन्टजेन ने एक्सरे का खोज किया था, ठीक है। तो भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था, तो जेम्स वॉट ने दोस्तों भाप इंजन का आविष्कार किया था, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, बारह नंबर सवाल देखिए, बारह नंबर सवाल है दोस्तों, सॉरी तेरह नंबर सवाल देखिएगा, तेरह या फिर बारह, ये बारह तो हो गया दोस्तों, तेरह नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। तेरह नंबर सवाल दोस्तों क्या कर रहा है कि भारत का मानक समय रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है दोस्तों, याद रखिएगा कि भारत का जो मानक समय रेखा है वो मेन रूप से पांच राज्यों से होकर गुजरती है, पांच राज्य, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। कौन कौन से राज्य है, सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों मध्य प्रदेश, एमपी यानी कि मध्य प्रदेश दोस्तों, दूसरा क्या हो जाएगा आंध्र प्रदेश, एपी यानी कि आंध्र प्रदेश, तीसरा क्या हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी, ठीक है, याद रखिएगा। चौथा हो जाएगा दोस्तों छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है छत्तीसगढ़। और पांचवा क्या हो जाएगा दोस्तों उड़ीसा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है उड़ीसा, ठीक है। तो बात करेंगे कि मानक, भारत का मानक समय रेखा पांच राज्यों से गुजरती है, कौन कौन सा, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, ठीक है, पांच राज्य। अगर बात करते हैं दोस्तों आठ, यहाँ पर देखिएगा तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। कर्क रेखा जो है ये भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन सा राज्य है दोस्तों, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, टोटल आठ राज्य दोस्तों ये कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। अगर नौ की बात करते हैं दोस्तों तो भारत के कितने राज्य, ठीक है, भारत के कितने राज्य समुद्र के साथ सीमा साझा करता है, तो भारत के टोटल नौ राज्य दोस्तों वो समुद्र के साथ सीमा साझा करता है। कौन कौन सा हो जाएगा सबसे पहले बात करेंगे तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, ठीक है। इधर से हम बात करें दोस्तों, ठीक है, अगर बात करते हैं इधर से बात करेंगे तो गुजरात, यहाँ पे दोस्तों महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, आंध्र पर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, यानी कि टोटल जो नौ राज्य है वो समुद्र के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो भारत का मानक समय रेखा कितने राज्यों से गुजरती है? तो पांच राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से राज्य है? मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। उड़ीसा का स्थापना कब हुआ था? उड़ीसा का स्थापना दोस्तों एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को हुआ था, याद रखिएगा एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को उड़ीसा का स्थापना हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। छत्तीसगढ़ का स्थापना कब हुआ था दोस्तों? तो छत्तीसगढ़ का स्थापना हुआ था एक नवंबर दो हज़ार ईस्वी को, ठीक है, एक नवंबर दो हज़ार ईस्वी को छत्तीसगढ़ का स्थापना हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, चौदह नंबर सवाल देखिए दोस्तों, ठीक है, चौदह नंबर सवाल दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, देखिए क्या कर रहा है। चौदह नंबर सवाल है कि कील नहर किस देश में स्थित है दोस्तों? कील नहर दोस्तों याद रखिएगा ये मेन रूप से जर्मनी में है। कहाँ है कील नहर दोस्तों? जर्मनी में है। जर्मनी की राजधानी क्या होता है दोस्तों? तो बताए थे बर्लिन होता है, ठीक है, जर्मनी की राजधानी क्या होता है? बर्लिन, ठीक है। अच्छा, मंगोलिया की राजधानी क्या होता है दोस्तों? याद रखिएगा उलान बटोर होता है। क्या होता है? उलान बटोर जो दोस्तों होता है ये मंगोलिया की राजधानी है। कनाडा राजधानी दोस्तों क्या होता है? ओटावा होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ओटावा जो होता है कनाडा की राजधानी। पुर्तगाल दोस्तों एक देश है, ठीक है, इसका राजधानी क्या होता है? लिस्बन। रोनाल्डो दोस्तों कहाँ का है? रोनाल्डो पुर्तगाल का ही है। लिस्बन दोस्तों, ठीक है, लिस्बन जो होता है ये किसकी राजधानी है? तो पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है। तो कील जो नहर है दोस्तों, कील नहर ये मेन रूप से किस देश में है दोस्तों? जर्मनी में है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। आइए कुछ देखते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं दोस्तों। देखिए समझिएगा यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि कील नहर जो दोस्तों समझिएगा यहाँ पे देखिए कील नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के बीच स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। सवाल पूछेगा कि उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के बीच कौन सा नहर है? तो कील कील नहर। कौन सा नहर है? कील नहर। सबसे व्यस्तम नदी मार्ग कौन सा है दोस्तों? तो राइन नदी जो है ये सबसे व्यस्तम नदी मार्ग कहा जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि सबसे व्यस्तम समुद्री जल मार्ग कौन सा है, तो उत्तरी अटलांटिक जल मार्ग जो दोस्तों ये क्या है? सबसे व्यस्तम समुद्री जलमार्ग है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों गोटा नहर एक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्वीडन में स्थित है, स्वीडन में स्थित है गोटा नहर। सवाल पूछेगा कि गोटा नहर किस देश में? स्वीडन में, ठीक है, याद रखिएगा। केपी नहर दोस्तों ये भारत में है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं पनामा नहर, देखिए समझिएगा, देखिए दोस्तों पनामा नहर की अगर बात करते हैं, पनामा नहर तो ये दोस्तों कैरेबियन सागर और प्रशांत महासागर के बीच में स्थित है दोस्तों। कौन सा नहर? तो पनामा नहर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। पनामा नहर कैरेबियन सागर और प्रशांत महासागर के बीच में स्थित है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, पंद्रह नंबर सवाल देखिए, ठीक है, आइए दोस्तों पंद्रह नंबर सवाल है दोस्तों कि विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया जाता है? याद रखिएगा कि दो फरवरी को, ठीक है, याद रखिएगा दो फरवरी को दोस्तों विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है। चार फरवरी को दोस्तों विश्व कैंसर दिवस, याद रखिएगा कि विश्व, ठीक है, विश्व कैंसर दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। अगर बात करते हैं तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस, ठीक है, तेरह फरवरी को दोस्तों राष्ट्रीय राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि अट्ठाईस फरवरी को दोस्तों राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ठीक है, राष्ट्रीय, ठीक है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? तो अट्ठाईस फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस, दो फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस और चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस। दोस्तों ये फरवरी का बहुत इंपॉर्टेंट डेज है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे, सोलह नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है, देखिए दोस्तों सोलह नंबर सवाल क्या कह रहा है आपके सामने। सोलह नंबर सवाल है कि विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है दोस्तों? याद रखिएगा कि विश्व का सबसे ऊंचा जो सक्रिय ज्वालामुखी है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं तो यह है दोस्तों ओजस, ठीक है, ओजस डेल सलाडो। याद रखिएगा कि ओजस डेल सलाडो जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। यहाँ पर क्या पूछ रहा है, ऊंचा तो है ही प्लस में सक्रिय है। पूछेगा कि विश्व का सबसे ऊंचा शांत ज्वालामुखी दोस्तों कौन सा है, तो वो हो जाएगा दोस्तों एकांग गुआ ज्वालामुखी, ठीक है। सवाल पूछेगा, यहां से आप इसको नोट कर लीजिएगा। सवाल पूछेगा कि विश्व का, ठीक है, सबसे ऊंचा, ठीक है, याद रखिएगा सबसे ऊंचा शांत ज्वालामुखी, ठीक है, शांत ज्वालामुखी पूछेगा, ज्वालामुखी दोस्तों तो कौन सा हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो शांत ज्वालामुखी कौन सा है, तो वो है दोस्तों एकांग गुआ ज्वालामुखी। विश्व का सबसे ऊंचा शांत ज्वालामुखी एकांग गुआ ज्वालामुखी, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी तो कौन सा हो जाएगा दोस्तों, ओजस डेल सलाडो, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी दोस्तों कहाँ पे स्थित है, ये दोस्तों इक्वाडोर में है, याद रखिएगा, ठीक है। इक्वाडोर की अगर बात करते हैं, इक्वाडोर, ठीक है दोस्तों, इक्वाडोर इक्वाडोर दोस्तों एक देश है जिसका राजधानी दोस्तों क्या होता है, क्वीटो होता है। क्या होता है, क्वीटो, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, इक्वाडोर की राजधानी क्वीटो। और कोटोपैक्सी ज्वालामुखी किस देश में है, इक्वाडोर में है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। कोह सुल्तान, ठीक है, कोह सुल्तान और देवबंद ज्वालामुखी जो है ये मेन रूप से ईरान में है। कहाँ है दोस्तों, ईरान में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। ईरान की राजधानी क्या होता है, तो ईरान की राजधानी दोस्तों तेहरान होता है। क्या होता है, तेहरान, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि बैरन ज्वालामुखी दोस्तों याद रखिएगा, तो बैरन जो ज्वालामुखी है ये मेन रूप से कहाँ स्थित है, तो ये भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी दोस्तों बैरन ज्वालामुखी, ठीक है, याद रखिएगा, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी, ठीक है, भारत का एकमात्र, ठीक है, एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है, तो वो है दोस्तों ज्वालामुखी दोस्तों, कौन सा हो जाएगा, तो वो है दोस्तों आपका बैरन ज्वालामुखी दोस्तों ये भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। एकांगुआ ज्वालामुखी दोस्तों ये विश्व का सबसे ऊंचा शांत ज्वालामुखी, ठीक है। बैरन ज्वालामुखी भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी। कोह सुल्तान और देवबंद ज्वालामुखी दोस्तों ये ईरान में है, जिसकी राजधानी क्या होता है? तेहरान, ठीक है। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी दोस्तों ये इक्वाडोर में है, जिसकी राजधानी क्या होता है? क्विटो। ओजस डेल सलाडो दोस्तों ये क्या है? ये दोस्तों विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग। अगला सवाल आपके सामने है अठा सत्रह नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों सत्रह नंबर सवाल कहा है आपके सामने, सत्रह नंबर सवाल है कि वायु सेना दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? याद रखिएगा आठ अक्टूबर को। ये आपको ध्यान रखना है कि आठ अक्टूबर को दोस्तों वायु सेना दिवस मनाया जाता है। अगर बात करते हैं पंद्रह जनवरी को दोस्तों याद रखिएगा तो थल सेना दिवस, ठीक है, थल सेना दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? थल सेना दिवस याद रखिएगा तो पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस, ठीक है। तेईस जनवरी को दोस्तों पराक्रम दिवस याद रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस की जयंती के ऊपर दोस्तों तेईस जनवरी को याद रखिएगा, तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म हुआ था, इसलिए तेईस जनवरी को कौन सा दिवस? तो पराक्रम दिवस मनाया जाता है उनके जन्म दिवस पर। चार दिसंबर को दोस्तों तो नौ सेना दिवस याद रखिएगा, नौ सेना दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? नौ सेना दिवस तो चार दिसंबर को, ठीक है, नौ सेना दिवस। एक दिसंबर को दोस्तों याद रखिएगा विश्व एड्स दिवस, याद रखिएगा कि विश्व एड्स ए I D S AIDS दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? एक्वायर्ड अमीनो डिफेंसी सिंड्रोम, ठीक है। एच आई यानी कि कौन से वायरस से एड्स होता है दोस्तों? तो एच आई वी से होता है। क्या होता है? एच आई वी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ह्यूमन अमीनो वायरस, ठीक है। याद रखिए दोस्तों एड्स के जांच के लिए सबसे पहले एक टेस्ट किया जाता है, उसका नाम है दोस्तों एलिसा टेस्ट, ठीक है। एड्स की जांच के लिए एक टेस्ट किया जाता है दोस्तों, उसका क्या नाम है? एलिसा टेस्ट किया जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं एड्स का फुल फॉर्म फिर से देख लीजिएगा, acquired immuno deficiency syndrome, human immuno virus, ठीक है। एड्स दिवस एक दिसंबर को दोस्तों याद रखिएगा। दो दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा कि कंप्यूटर साक्षरता दिवस दो दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट डेज है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, अठारह नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों अठारह नंबर सवाल क्या कर रहा है आपके सामने, देखिए दोस्तों अठारह नंबर सवाल आपके सामने है कि मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों। याद रखिएगा मिट्टी का जो अध्ययन है दोस्तों ये पेडोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? पेडोलॉजी। अगर बात करते हैं कि कोशिका का अध्ययन दोस्तों साइटोलॉजी कहलाता है, याद रखिएगा कोशिका का अध्ययन, ठीक है। अगर बात करते हैं कि कोशिका का जो अध्ययन है, ठीक है, कोशिका का अध्ययन दोस्तों क्या कहलाता है? तो कोशिका का अध्ययन दोस्तों साइटोलॉजी कहलाता है, याद रखिएगा। माइकोलॉजी दोस्तों याद रखिएगा, कवक का अध्ययन दोस्तों क्या कहलाता है? माइकोलॉजी, कवक का अध्ययन, ठीक है। अगर बात करते हैं कि कवक का जो अध्ययन है, ये आपको ध्यान रखना है, कवक का अध्ययन दोस्तों माइकोलॉजी कहलाता है। पेडोलॉजी दोस्तों मिट्टी का अध्ययन। फाइकोलॉजी दोस्तों याद रखिएगा तो शैवाल का अध्ययन, ठीक है, शैवाल का जो अध्ययन है ये मेन रूप से क्या कहलाता है? तो फाइकोलॉजी शैवाल का अध्ययन कहलाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। तो कोशिका खोज किसने किया था दोस्तों? कोशिका खोज किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था।
ठीक है, सोलह सौ पैंसठ में मृत कोशिका खोज किया था, ये आपको ध्यान रखना है। और सोलह सौ चौहत्तर में, ठीक है, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने, ठीक है, जीवित कोशिका खोज किए थे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो मिट्टी का अध्ययन पेडोलॉजी, फाइकोलॉजी दोस्तों शैवाल का अध्ययन फाइकोलॉजी, कवक का अध्ययन माइकोलॉजी, कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। रेशम कीट पालन क्या कहलाता है? सेरीकल्चर, ठीक है, रेशम कीट पालन सेरीकल्चर कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा। विटीकल्चर दोस्तों अंगूर, ठीक है, विटीकल्चर अंगूर पालन, यानी कि अंगूर की खेती जो मेन रूप से क्या कहलाता है? विटीकल्चर कहलाता है, ठीक है, यह भी आपको ध्यान रखना है। पीसी कल्चर दोस्तों मछली पालन, पीसी कल्चर, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल है दोस्तों उन्नीस नंबर सवाल देखिएगा, उन्नीस नंबर सवाल है कि किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो विटामिन के की कमी से, ठीक है, विटामिन के के कमी से दोस्तों रक्त का थक्का नहीं जमता है। अगर बात करते हैं विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है दोस्तों? फिलोक्विनोन होता है, ठीक है, याद रखिएगा फिलोक्विनोन दोस्तों, याद रखिएगा फिलोक्विनोन जो होता है दोस्तों ये विटामिन के का रासायनिक नाम होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम दोस्तों क्या होता है? ये एस्कॉर्बिक एसिड होता है, याद रखिएगा, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड जो होता है ये विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है, ये आपको ध्यान रखना है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है दोस्तों? तो विटामिन सी के दोस्तों स्कर्वी होता है। क्या होता है? स्कर्वी, यानी मसूड़ों से खून निकलना, ठीक है, मसूड़ों से, ठीक है, याद रखिएगा, मसूड़ों से खून निकलना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, निकलना, ठीक है। अगर बात करते हैं विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है, तो याद रखिएगा कैल्सीफेरॉल, ठीक है, कैल्सीफेरॉल जो होता है दोस्तों ये विटामिन कैल्सीफेरॉल, ठीक है, ये विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? याद रखिएगा ये रिकेट्स होता है। क्या होता है दोस्तों? रिकेट्स होता है जो बच्चों में होता है, ठीक है। विटामिन डी का सबसे सर्वोत्तम स्रोत जो माना जाता है वो सूर्य का प्रकाश माना जाता है दोस्तों, याद रखिएगा सूर्य का प्रकाश जो है, सूर्य का प्रकाश ये विटामिन डी का सबसे सर्वोत्तम स्रोत माना जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर बात करते हैं विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है दोस्तों, तो रेटिनॉल होता है, ठीक है। रेटिनॉल जो होता है दोस्तों ये विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से दोस्तों कौन सा रोग होता है? याद रखिएगा विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है दोस्तों। क्या होता है? रतौंधी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। विटामिन ए का सबसे सर्वोत्तम स्रोत गाजर है दोस्तों। क्या है? गाजर जो है विटामिन ए का सबसे सर्वोत्तम स्रोत माना जाता है दोस्तों, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व दोस्तों ये क्यों बच जाएगा दोस्तों, देख लीजिएगा। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या होता है? साइनोकोबालामिन, ठीक है, साइनोकोबालामिन दोस्तों, ठीक है, साइनोकोबालामिन दोस्तों ये विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम होता है। अगर बात करते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व में सबसे ज्यादा कोबाल्ट पाया जाता है, याद रखिएगा सबसे ज्यादा कोबाल्ट किस विटामिन पाया जाता है? तो कोबाल्ट जो है सबसे ज्यादा विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो विटामिन के की कमी से दोस्तों रक्त का थक्का नहीं जमता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि विटामिन का खोज किसने किया था दोस्तों, तो फंक ने किया था उन्नीस सौ ग्यारह में, ठीक है, याद रखिएगा उन्नीस सौ ग्यारह में दोस्तों विटामिन का खोज किया था फंक ने, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर बात करते हैं दोस्तों कि वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन सा है दोस्तों, याद रखिएगा कि वसा में घुलनशील विटामिन, तो वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन सा है? ए डी ई के दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा ए डी ई के वसा में घुलनशील विटामिन है। अगर बात करते हैं कि पानी में घुलनशील विटामिन कौन कौन सा है, तो पानी में घुलनशील विटामिन दोस्तों बी और सी है। कौन सा है? बी और सी दोस्तों, ये पानी में घुलनशील है और वसा में ए डी ई के, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग, बीस नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है, बीस नंबर सवाल कह रहा है आपके सामने, सवाल है कि भारत में सबसे ज्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो याद रखिए दोस्तों जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। कितना परसेंट पाई जाती है? याद रखिएगा कि चालीस परसेंट पाई जाती है दोस्तों जलोढ़ मिट्टी, यानी कि पूरे भारत में दोस्तों चालीस परसेंट अकेले दोस्तों जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। अगर बात करते हैं काली मिट्टी के बारे में, यहाँ समझिएगा तो काली मिट्टी को दोस्तों रेगुर मिट्टी कहा जाता है, याद रखिएगा रेगुर मिट्टी दोस्तों काली मिट्टी को कहा जाता है, याद रखिएगा। सबसे ज्यादा कपास की खेती कहाँ होती है दोस्तों, किस मिट्टी में होती है? तो कपास की जो खेती होती है वो मेन रूप से काली मिट्टी में होती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। भारत में सबसे ज्यादा मिट्टी कौन सी पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी दोस्तों, कितना परसेंट? चालीस परसेंट पाई जाती है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, इक्कीस नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों इक्कीस नंबर सवाल आपके सामने है कि तुगलक नामा पुस्तक किसने लिखा है दोस्तों, याद रखिएगा। तो ये लिखा था अमीर खुसरो ने लिखा था, ठीक है, याद रखिएगा। अमीर खुसरो को दोस्तों तोता ए हिंद भी कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा कि अमीर खुसरो को तोता ए हिंद के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि तुगलक नामा पुस्तक लिखा है किसने, तो अमीर खुसरो ने लिखा है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं कि हुमायूं नामा किसने लिखा था, तो गुलबदन बेगम ने दोस्तों क्या लिखा था, हुमायूं नामा लिखा था दोस्तों, हुमायूं, ठीक है, हुमायूं नामा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं, देखिए दोस्तों हुमायूं की बहन का क्या नाम है, गुलबदन बेगम है। और अकबर के कहने पर, अकबर के कहने पर दोस्तों गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा लिखा था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि अबुल फजल दोस्तों अकबर नामा, ठीक है, अकबर नामा किसने लिखा था, तो अकबर नामा की अगर बात करते हैं, अकबर नामा किसने लिखा था, तो ये अबुल फजल ने लिखा था, ठीक है। इसमें अकबर की आत्मकथा के बारे में बताया गया है अकबर नामा में। हुमायूं नामा दोस्तों हुमायूं के बारे में बताया गया है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अल बरूनी दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं अल बरूनी के पुस्तक का क्या नाम है, याद रखिएगा, अल बरूनी की पुस्तक का नाम है दोस्तों तहकीक ए हिंद, ठीक है, तहकीक ए हिंद दोस्तों ये अल बरूनी की पुस्तक का नाम याद रखिएगा। इसको किताब उल हिंद बोलते हैं, किताब उल हिंद, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं, आप समझिएगा, देखिए हेनसोंग दोस्तों, याद रखिएगा, हेनसोंग जो आया था ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। तो हेनसोंग की पुस्तक का क्या नाम है, याद रखिएगा, तो हेनसोंग की जो पुस्तक का नाम है वो है दोस्तों सी यू की। हेनसोंग कौन सा पुस्तक लिखा था, सी यू की दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो ये पूरा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करेंगे कि तुगलक नामा पुस्तक किसने लिखा है, तो अमीर खुसरो ने लिखा है दोस्तों। अमीर खुसरो को तोता ये हिंद के नाम से भी जाना जाता है। गुलबदन बेगम ने दोस्तों हुमायूं नामा लिखा था, किसके कहने पे, तो अकबर के कहने पे दोस्तों गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा लिखा, ठीक है। अगर बात करते हैं कि अबुल फजल दोस्तों क्या लिखा था? अकबरनामा। अलबरूनी की पुस्तक का क्या नाम है? तहकीक हिंद, किताब उल हिंद, ठीक है। और हेनसंग दोस्तों जो आया था, ठीक है, हेनसोंग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था, इसकी पुस्तक का क्या नाम है? सी यू की, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखेंगे। देखिए दोस्तों बाईस नंबर सवाल, बाईस नंबर सवाल है दोस्तों कि जी ट्वेंटी का स्थापना कब हुआ था दोस्तों? जी ट्वेंटी यानी इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ग्रुप ऑफ ट्वेंटी होता है। क्या होता है? Group of twenty, G R O U P, group of twenty होता है दोस्तों, ठीक है। T W E N T Y twenty, group of twenty दोस्तों। ये जी ट्वेंटी का स्थापना कब हुआ था? ये मेन रूप से उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था। जी ट्वेंटी में दोस्तों कितना देश शामिल है? इसमें टोटल कितना देश शामिल है? जी ट्वेंटी का मतलब होता है इसमें टोटल बीस देश शामिल है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। जी ट्वेंटी का कोई मुख्यालय नहीं है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ पचासी में किसका स्थापना हुआ था? तो सार्क का स्थापना हुआ था। सार्क का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। सार्क का जो दोस्तों हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है, हेडक्वार्टर याद रखिएगा कहाँ है? तो नेपाल की राजधानी दोस्तों काठमांडू में, याद रखिएगा काठमांडू में सार्क का मुख्यालय स्थित है दोस्तों, ठीक है। अगर बात करते हैं सार्क में टोटल कितना देश शामिल है दोस्तों, इसमें टोटल देश जो शामिल है वो आठ देश शामिल है। कितना देश शामिल है? आठ देश शामिल है दोस्तों सार्क में। अगर बात है दोस्तों कि उन्नीस सौ सड़सठ में किसका स्थापना हुआ था, याद रखिएगा, तो दोस्तों आसियान का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है, ठीक है। देखिए association of East South Asian nation, ASEAN का फुल फॉर्म क्या होता है? Association of East South Asian nation दोस्तों आसियान का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। और आसियान का जो स्थापना हुआ था ये उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। आसियान का मुख्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों, याद रखिएगा जकार्ता में है, ठीक है, यानी इंडोनेशिया राजधानी जकार्ता में दोस्तों आसियान का मुख्यालय स्थित है। अगर बात करते हैं, समझिए यहाँ पे उन्नीस सौ पंचानवे में किसका स्थापना हुआ था, याद रखिएगा, तो डब्ल्यू टी ओ का स्थापना हुआ था, याद रखिएगा। डब्ल्यू टी ओ का जो स्थापना हुआ था ये उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, ठीक है, लिख लीजिएगा यहाँ पे एक जनवरी, एक जनवरी दोस्तों, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को डब्ल्यू टी ओ का स्थापना हुआ था। डब्ल्यू टी ओ देखिए पहले डब्ल्यू टी ओ को G A A T A T T के नाम से जाना जाता था, गैट, ठीक है। पहले डब्ल्यू डब्ल्यू टी ओ को जी ए टी टी के नाम से जाना जाता था। उसको दोस्तों इसका जो मेन रूप से नाम पड़ा कब, एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस सौ पंचानवे को डब्ल्यू टी ओ पड़ गया। इसका जो मुख्यालय है इसमें टोटल कितना देश शामिल है दोस्तों, तो एक सौ चौंसठ देश शामिल है। कितना देश शामिल है? एक सौ चौंसठ देश शामिल है दोस्तों। इसका जो मुख्यालय है जेनेवा में है। कहाँ है? जेनेवा दोस्तों, ठीक है। जेनेवा में तीन मुख्यालय यानी तीन संगठन का मुख्यालय जेनेवा में। कौन कौन सा? डब्ल्यू एच ओ, I L O, ठीक है, और एक डब्ल्यू टी ओ। ये जो तीनों का जो मुख्यालय है वो जेनेवा में है। जेनेवा दोस्तों कहाँ पड़ता है? स्विट्जरलैंड में पड़ता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगर बात करते हैं कि जी ट्वेंटी का स्थापना कब हुआ था, ये उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, ठीक है। फिर से रिवीजन कर लेते हैं। उन्नीस सौ पचासी में दोस्तों सार्क का स्थापना हुआ था। अगर बात करते हैं उन्नीस सौ पैंतालीस में यूनेस्को का स्थापना हुआ था, U N E S S C O. UNESCO का फुल फॉर्म क्या होता है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. UNESCO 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 का मुख्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों? याद रखिएगा, इसका जो मुख्यालय है वो पेरिस फ्रांस में है, ठीक है। पेरिस की राजधानी फ्रांस में, ठीक है, यानी सॉरी फ्रांस की राजधानी पेरिस में, ठीक है, फ्रांस की राजधानी पेरिस में दोस्तों यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है, जिसका स्थापना 1945 में हुआ था, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अगर बात करते हैं कि उन्नीस सौ पंचानवे में डब्ल्यूटीओ का स्थापना हुआ था और डब्ल्यूटीओ का पुराना नाम क्या है? गैट, जी ए टी टी, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना। उन्नीस सौ पचासी में सार्क का स्थापना हुआ था। सार्क का मुख्यालय दोस्तों कहाँ, हेडक्वार्टर काठमांडू में, नेपाल की राजधानी काठमांडू में। इसमें टोटल आठ देश शामिल है, ठीक है। और आसियान में दोस्तों कितना देश शामिल है? आसियान में टोटल ग्यारह देश शामिल है। आसियान का फुल फॉर्म क्या होता है? Association of South East Asian Nation, ठीक है। इसमें इसका राजधानी कहाँ है? सॉरी, आसियान का मुख्यालय दोस्तों जकार्ता में, और जकार्ता किसकी राजधानी है? इंडोनेशिया की राजधानी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, तेईस नंबर सवाल देखिए, ठीक है दोस्तों। देखिए तेईस नंबर सवाल आपके सामने क्या कह रहा है? तेईस नंबर सवाल है कि सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे दोस्तों? याद रखिएगा, तो सत्य शोधक समाज के जो संस्थापक थे वो ज्योतिबा फूले थे। कौन थे? ज्योतिबा जो फूले थे दोस्तों सत्य शोधक समाज के संस्थापक थे। अच्छा, ज्योतिबा फूले के पुस्तक का क्या नाम है दोस्तों? याद रखिएगा, तो ज्योतिबा फूले के पुस्तक का नाम है गुलामगिरी, ठीक है, याद रखिएगा। गुलामगिरी किसकी पुस्तक है? तो ये ज्योतिबा फूले की पुस्तक है गुलामगिरी, याद रखिएगा दोस्तों। स्वामी विवेकानंद दोस्तों किसका स्थापना हुआ था? याद रखिएगा, रामकृष्ण मिशन का स्थापना किसने किए थे? राम कृष्ण मिशन का स्थापना कब हुआ था? याद रखिएगा ये उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था, याद रखिएगा अठारह सौ संतानवे दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण मिशन का स्थापना किए थे, ठीक है, कौन किए थे? तो स्वामी विवेकानंद जी किए थे रामकृष्ण मिशन का स्थापना अठारह सौ संतानवे में, ठीक है, याद रखिएगा। ज्योतिबा फुले दोस्तों कब किए थे? याद रखिएगा तो अठारह सौ तिहत्तर को, ठीक है, अठारह सौ तिहत्तर को दोस्तों सत्य शोधक समाज का स्थापना किए थे ज्योतिबा फुले ने। राजा राम मोहन राय दोस्तों याद रखिएगा, इनको भारतीय याद रखिएगा, अगर बात करते हैं, देखिए सती प्रथा का अंत किसने किया था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक और राजा राम मोहन राय के सहयोग से दोस्तों सती प्रथा का अंत कर दिया गया था अठारह सौ उनतीस में। तो राजा राम मोहन राय दोस्तों ब्राह्मण समाज के संस्थापक थे, ठीक है, ब्राह्मण समाज के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। इसका स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ अट्ठाईस में हुआ था, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आत्मीय सभा का स्थापना किए थे, ठीक है, याद रखिएगा, आत्मीय सभा का स्थापना ये भी कौन किए थे? ये भी कौन किए थे दोस्तों? राजा राम मोहन राय ने किए थे। राजा राम मोहन राय को राजा को उपाधि किसने दिया था? याद रखिएगा, तो राजा राम मोहन राय को राजा को उपाधि अकबर द्वितीय ने दिया था। किसने दिया था? अकबर द्वितीय दोस्तों राजा राम मोहन राय को राजा को उपाधि दिया था, याद रखिएगा। दयानंद सरस्वती दोस्तों अगर इनके बारे में बात करते हैं, याद रखिएगा दोस्तों, आर्य समाज के संस्थापक है। आर्य समाज का स्थापना जो किए थे वो दयानंद सरस्वती किए थे। कब किए थे? अठारह सौ पचहत्तर में किए थे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आत्मा राम पांडुरंग दोस्तों याद रखिएगा दोस्तों, आत्माराम पांडुरंग की अगर बात करते हैं, उन्होंने प्रार्थना समाज का स्थापना किए थे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कि प्रार्थना समाज की स्थापना जो किए थे वो कौन किए थे, तो आत्माराम पांडुरंग किए थे। कब किए थे? अठारह सौ सड़सठ में किए थे। कब किए थे? अठारह सौ सड़सठ दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर से रिवीजन कर लेते हैं कि सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन थे? ज्योतिबा फुले थे। ज्योतिबा फुले के पुस्तक का क्या नाम है? गुलामगिरी, ठीक है। अगर बात करते हैं कि स्वामी विवेकानंद जो दोस्तों रामकृष्ण मिशन का स्थापना अठारह सौ संतानवे में किए थे। अगर बात करते हैं राजा राममोहन राय, ठीक है, याद रखिएगा, देखिए राजा राममोहन राय की पुस्तक का भी नाम है संवाद कौमुदी, ठीक है, किनकी पुस्तक है? तो राजा राममोहन राय की पुस्तक है। राजा राममोहन राय को राजा को उपाधि किसने दिया था? अकबर द्वितीय ने दिया था। राजा राममोहन राय दोस्तों ब्राह्मण समाज का स्थापना किए थे अठारह सौ अट्ठाईस में, आत्मीय सभा का स्थापना किए थे, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि राजा राममोहन राय और लॉर्ड विलियम बेंटिंक के सहयोग से अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को अंत कर दिया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि दयानंद सरस्वती दोस्तों आर्य समाज का स्थापना किए थे अठारह सौ पचहत्तर में, उसके बाद प्रार्थना समाज का स्थापना किसने किए थे? आत्माराम पांडुरंग किए थे। कब किए थे? अठारह सौ सड़सठ में किए थे, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, चौबीस नंबर सवाल देखिएगा। चौबीस नंबर सवाल आपके सामने दोस्तों कि वेनेजुएला की राजधानी क्या है दोस्तों, याद रखिएगा। तो वेनेजुएला की जो राजधानी है दोस्तों कराकस है। क्या है? कराकस जो दोस्तों ये वेनेजुएला की राजधानी। अगर बात करते हैं दोस्तों अर्जेंटीना की राजधानी क्या है? ब्यूनस आयर्स, याद रखिएगा अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना दोस्तों, ठीक है, अर्जेंटीना। अगर बात करते हैं कि अर्जेंटीना की जो राजधानी है आपको ध्यान रखना है ये क्या है? ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना की राजधानी है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है वो दोस्तों कैनबरा है। ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया होता है, ये दोस्तों ऑस्ट्रिया होता है, क्या होता है? ऑस्ट्रिया, ठीक है, याद रखिएगा ऑस्ट्रिया दोस्तों, ऑस्ट्रिया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका राजधानी जो होता है वो वियना होता है, क्या होता है? वियना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि लेबनान की राजधानी क्या होता है तो बेरूत, ठीक है, लेबनान की राजधानी दोस्तों क्या होता है? बेरूत होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बंदर सेरी बागवान दोस्तों ये किसकी राजधानी है? तो ये ब्रुनेई की राजधानी है, ठीक है, ब्रू ब्रुनेई, ठीक है, ब्रुनेई, ब्रुनेई, ठीक है, याद रखिएगा ब्रुनेई की राजधानी क्या है दोस्तों? ब्रुनेई की राजधानी है, याद रखिएगा ब्रुनेई की राजधानी है बंदर सेरी बागवान, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि बेरूत की राजधानी क्या है दोस्तों, लेबनान की राजधानी क्या है? बेरूत। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है दोस्तों? कैनबरा, ठीक है। और क्राकस किसकी राजधानी है? तो वेनेजुएला की राजधानी क्राकस, ये आपको ध्यान रखना है। और अर्जेंटीना की राजधानी क्या है दोस्तों? तो ब्यूनस आयर्स, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए एक ऑस्ट्रेलिया होता है दोस्तों और एक ऑस्ट्रिया होता है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या होता है? ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, पच्चीस नंबर सवाल देखिए।
पच्चीस नंबर सवाल आपके सामने है कि कृषि एवं पशुपालन के विकास और संरक्षण संवर्धन का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि कृषि एवं पशुपालन के विकास, संरक्षण और संवर्धन का जो उल्लेख किया गया किस अनुच्छेद में किया गया है, ये अनुच्छेद 48 में किया गया, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं कि अनुच्छेद 44 में क्या है दोस्तों, समान नागरिक संहिता है, ठीक है, समान नागरिक संहिता, ये आपको ध्यान रखना है। समान नागरिक जो संहिता है, नागरिक संहिता जो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, ये किसमें है, ये दोस्तों अनुच्छेद 44 में। अनुच्छेद 40 में क्या है दोस्तों, ग्राम पंचायत का उल्लेख किया गया, याद रखिएगा। अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायत का उल्लेख किया गया, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि अनुच्छेद 50 में क्या है दोस्तों, तो कार्यपालिका और न्यायपालिका के पृथक्करण है, ठीक है, कार्यपालिका, ठीक है, कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण, ठीक है, न्यायपालिका का पृथक्करण है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। किसमें है, अनुच्छेद 50 में। अगर बात करते हैं अनुच्छेद 32 में क्या है दोस्तों, अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है, संवैधानिक, याद रखिएगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है वो अनुच्छेद 32 में, अनुच्छेद 32 को संविधान का आत्मा कहा गया है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो कृषि एवं पशुपालन के विकास, संरक्षण और संवर्धन का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है, अनुच्छेद 48 में किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। समान नागरिक संहिता अनुच्छेद 44, अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायत, अनुच्छेद 50 में कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण, ठीक है, अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संविधान का आत्मा कहा गया डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा। और इसी अनुच्छेद के अनुसार दोस्तों 5 प्रकार के रेट जारी कर सकता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, 26 नंबर सवाल। देखिए अम्लीय वर्षा की अगर बात करते हैं, अम्लीय वर्षा, यहाँ पे समझिएगा कि अम्लीय वर्षा के लिए कौन सा गैस जिम्मेदार है, ठीक है, यह दोस्तों याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है ये क्या है, तो अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेदार है दोस्तों। अच्छा, अम्लीय वर्षा का पीएच मान कितना होता है दोस्तों, याद रखिएगा, अम्लीय वर्षा का जो पीएच मान होता है कितना होता है, 4.2 से लेकर दोस्तों 4.4 तक होता है, ठीक है, इसके बीच होता है किसका, अम्लीय का पीएच मान। पीएच का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों, पीएच का जो फुल फॉर्म होता है याद रखिएगा ये पावर ऑफ हाइड्रोजन होता है। क्या होता है, पावर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। पीएच का खोज किसने किया था, तो सोरेनसन ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा सोरेनसन ने पीएच का खोज किया था दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए 0 से लेकर दोस्तों 14 के बीच में होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बीच में क्या आता है, 7 आता है, 7 से कम होगा दोस्तों क्या होगा, ये अम्लीय होगा, ठीक है, 7 से कम होगा तो अम्लीय होगा, यानी कि 0 से लेकर 14 के बीच होता है, 7 से जिसका पीएच मान कम होगा वो अम्लीय होता है। तो ये क्या है दोस्तों, 4.4 है, 4.2, तो ये क्या अम्लीय है, तो अम्लीय वर्षा हो रहा है, ठीक है। और सात से अधिक होगा तो वो क्या होगा दोस्तों, वो मेन रूप से क्षारीय होगा। क्या होगा, क्षारीय होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर सात रहेगा तो ये दोस्तों क्या हो जाएगा, उदासीन। क्या हो जाएगा दोस्तों, उदासीन। जैसे पानी का पीएच मान कितना होता है, सेवन होता है, वो क्या है दोस्तों, पानी उदासीन है, ठीक है। रक्त का पीएच मान कितना होता है, सेवन पॉइंट फोर होता है, तो रक्त का पीएच मान सेवन पॉइंट फोर अधिक कितना है, सात से अधिक है, पॉइंट फोर अधिक है, तो ये क्या हो जाएगा, क्षारीय हो जाएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो सात से कम होगा अम्लीय, सात से अधिक होगा क्षारीय, और सात रहेगा तो उदासीन होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अम्लीय वर्षा के लिए कौन सा गैस जिम्मेदार है, ये दोस्तों ये वाला। अगर बात करते हैं सी एच फोर, ये क्या किसका सूत्र होता है दोस्तों, ये मीथेन का होता है। किसका होता है, मीथेन। मीथेन को दोस्तों क्या कहा जाता है, मीथेन को दोस्तों गोबर गैस कहा जाता है, याद रखिएगा, गोबर गैस मीथेन को कहा जाता है, ठीक है। गोबर गैस जो है मीथेन को कहा जाता है। मीथेन को दोस्तों मार्स गैस भी कहा जाता है। कौन सा गैस, मार्स गैस दोस्तों, ठीक है, मार्स गैस, ठीक है। मार्स गैस दोस्तों किसे कहा जाता है, मीथेन को मार्स गैस भी कहा जाता है और मीथेन को गोबर गैस भी कहा जाता है। एन टू ओ याद रखिएगा, नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, याद रखिएगा नाइट्रस ऑक्साइड दोस्तों, यानी कि लाफिंग गैस क्या है, ये एन टू ओ है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। लाफिंग गैस, ये कौन सा गैस है दोस्तों, इसको लाफिंग, लाफिंग गैस कहा जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, लाफिंग, ठीक है, लाफिंग गैस कहा जाता है दोस्तों। लाफिंग गैस किसे कहा जाता है, एन टू ओ को, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, आंसू गैस का रासायनिक सूत्र क्या होता है, C C L three N O two होता है, ठीक है, याद रखिएगा C C L three N O two ये आंसू गैस का सूत्र होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसू गैस का सूत्र क्या होता है, आंसू गैस का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, C C L three N O two होता है दोस्तों, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग, सत्ताईस नंबर सवाल देखिएगा। देखिए दोस्तों सत्ताईस नंबर सवाल आपके सामने है कि लाख बक्स के नाम से किसे जाना जाता है दोस्तों, याद रखिएगा, तो लाख बक्स के नाम से दोस्तों याद रखिएगा तो कुतुबुद्दीन ऐबक को, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक को दोस्तों लाख बक्स के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक दोस्तों इसकी मृत्यु कैसे हुआ था, तो घोड़े से चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर इनकी मृत्यु हो गया था दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक का, याद रखिएगा। ये 1206 से लेकर दोस्तों, ठीक है, और 1210 तक इनका मेन रूप से शासनकाल है। 1206 में इन्होंने 1206 में दोस्तों गुलाम वंश का स्थापना किए थे, याद रखिएगा। गुलाम वंश का संस्थापक कौन है, कुतुबुद्दीन ऐबक है दोस्तों, गुलाम वंश का संस्थापक है, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो दोस्तों ये गुलाम वंश के संस्थापक है और इनका जो काल माना जाता है वो 1206 से लेकर 1210 तक माना जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक का काल। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। पुष्यमित्र शुंग दोस्तों याद रखिएगा, ये शुंग वंश के संस्थापक है। सवाल पूछेगा कि शुंग वंश के संस्थापक कौन है, शुंग वंश के संस्थापक है पुष्यमित्र शुंग, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक दोस्तों याद रखिएगा, ये तुगलक वंश के संस्थापक यानी कि तुगलक वंश के संस्थापक कौन है, तुगलक, वंश के संस्थापक, तो वह दोस्तों गयासुद्दीन तुगलक, याद रखिएगा। समुद्रगुप्त को दोस्तों क्या कहा जाता है? इसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, याद रखिएगा। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, याद रखिएगा। हरिहर एवं बुक्का दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, हरिहर एवं बुक्का ने, ठीक है, हरिहर एवं बुक्का ने दोस्तों तेरह सौ छत्तीस में, तेरह सौ छत्तीस में दोस्तों किसका स्थापना किए थे? तो विजयनगर साम्राज्य का स्थापना किए थे, याद रखिएगा, विजयनगर साम्राज्य, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि विजयनगर साम्राज्य का संस्थापक कौन है? तो वह दोस्तों हरिहर एवं बुक्का, ठीक है, याद रखिएगा। तो लाख बख्श के नाम से किससे जाना जाता है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता है। इनका जो काल माना जाता है बारह सौ छह से लेकर बारह सौ दस तक। गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक थे, ठीक है। पुष्यमित्र शुंग दोस्तों शुंग वंश के संस्थापक है। गयासुद्दीन तुगलक दोस्तों तुगलक वंश के संस्थापक है। हरिहर एवं बुक्का दोस्तों याद रखिएगा, हरिहर एवं बुक्का तेरह सौ छत्तीस में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किए थे। अगर बात करते हैं समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे, अट्ठाईस नंबर सवाल देखिएगा। अट्ठाईस नंबर सवाल आपके सामने क्या कह रहा है? अट्ठाईस नंबर सवाल आपके सामने दोस्तों कि दंडकारण्य का पठार किस राज्य में स्थित है दोस्तों? ये दोस्तों छत्तीसगढ़ में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। दंडकारण्य का जो पठार है किस राज्य में है? ये दोस्तों छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ का स्थापना कब हुआ था याद रखिएगा, तो एक नवंबर दो हजार ईस्वी को छत्तीसगढ़ का स्थापना हुआ था, ठीक है। छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है दोस्तों? रायपुर। अगर बात करते हैं कि छत्तीसगढ़ किस राज्य से अलग होकर बना था दोस्तों, ये मध्य प्रदेश से अलग होकर बना है। छत्तीसगढ़ जो है यानी कि एमपी यानी कि मध्य प्रदेश से अलग होकर ये राज्य बना था। तेलंगाना का स्थापना कब हुआ था याद रखिएगा, तो दो जून दो हज़ार चौदह को, ठीक है, दो जून याद रखिएगा, दो जून दो हज़ार चौदह को तेलंगाना का स्थापना हुआ है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। झारखंड का स्थापना दोस्तों तो पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को, ठीक है, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को झारखंड का स्थापना हुआ है, ठीक है। उत्तराखंड का स्थापना दोस्तों नौ नवंबर दो हज़ार ईस्वी को, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। झारखंड दोस्तों किससे अलग होकर बना है? तो बिहार से अलग होकर एक राज्य बना है। उत्तराखंड दोस्तों याद रखिएगा यूपी से यानी कि उत्तर प्रदेश से अलग होकर एक राज्य का निर्माण हुआ। अगर बात करते हैं कि बताइए बिहार का स्थापना कब हुआ था, तो बिहार का जो स्थापना हुआ दोस्तों याद रखिएगा बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को हुआ था, ठीक है, बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को बिहार का स्थापना हुआ है। उड़ीसा का स्थापना कब हुआ है दोस्तों याद रखिएगा, तो उड़ीसा का जो स्थापना हुआ था एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को हुआ था, ठीक है, एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को उड़ीसा का स्थापना हुआ है। एक अप्रैल को दोस्तों उड़ीसा में उत्कल दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस? उत्कल दिवस मनाया जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि बाईस मार्च को दोस्तों कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो बाईस मार्च को दोस्तों बिहार दिवस मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है, बाईस मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो दंडकारण्य का जो पठार है मेन रूप से ये छत्तीसगढ़ में स्थित है। मेन रूप से दंडकारण्य का जो पठार है दोस्तों ये पूरा छत्तीसगढ़ को यानी पूरे छत्तीसगढ़ का यानी उनतीस परसेंट भाग पे ये सिर्फ पठार है, ठीक है। पूरा छत्तीसगढ़ का जितना भाग है दोस्तों उनतीस परसेंट भाग को पूरा खाली दंडकारण्य का पठार फैला हुआ है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग। अगला सवाल है दोस्तों आपके सामने, उनतीस नंबर सवाल देखिएगा, उनतीस नंबर सवाल क्या कह रहा है आपके सामने? उनतीस नंबर सवाल है कि मुद्रा राक्षस का रचनाकार किसने किया था? तो विशाख दत्त दोस्तों, ठीक है, विशाख दत्त जो दोस्तों ये मुद्रा राक्षस के रचनाकार है। अगर बात करते हैं कि अश्वघोष दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा बुद्ध चरित के रचनाकार कौन है? बुद्ध चरित, ठीक है, याद रखिएगा कि बुद्ध चरित दोस्तों, चरित, ठीक है, बुद्ध चरित के रचनाकार कौन है? अश्वघोष है। याद रखिएगा दोस्तों पाणिनि की अगर बात करते हैं, याद रखिएगा, देखिए कालिदास की अगर बात करते हैं दोस्तों अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है, अभिज्ञान, अभिज्ञान शकुंतलम, शकुंतलम दोस्तों, अभिज्ञान शकुंतलम जो है ये कालिदास, याद रखिएगा दोस्तों कि कालिदास को याद रखिएगा जैसे कि इंग्लिश का शेक्सपियर किसे कहा जाता है, ठीक है, इंग्लिश का पिता किसे कहा जाता है? विलियम शेक्सपियर को दोस्तों इंग्लिश का पिता कहा जाता है। उसी तरह से संस्कृत का जो पिता है दोस्तों किसे कहा जाता है? तो कालिदास को संस्कृत का पिता कहा जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। अगर पाणिनि भी क्या है दोस्तों, ये भी बहुत बड़े संस्कृत के ज्ञाता है। पाणिनि क्या है? संस्कृत के बहुत बड़ी ज्ञाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अश्वघोष के पुस्तक का क्या नाम है? बुद्ध चरित, याद रखिएगा। और विशाख दत्त की पुस्तक का क्या नाम है? मुद्रा राक्षस जो है किसकी पुस्तक है? विशाख दत्त की है, ठीक है। अगर बात करते हैं अष्टाध्यायी, ठीक है, अष्टाध्यायी दोस्तों, अष्टाध्यायी जो पुस्तक है मेन रूप से किसकी है? अष्टाध्यायी, वो पाणिनि की पुस्तक है, ठीक है, यह भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, तीस नंबर सवाल देखिए दोस्तों क्या कह रहा है आपके सामने। तीस नंबर सवाल है कि भारतीय संविधान के किस भाग में नागरिकता संबंधी प्रावधान है दोस्तों, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं, एक मिनट दोस्तों, तो दोस्तों तीस नंबर सवाल है कि भारतीय संविधान के किस भाग में नागरिकता संबंधी प्रावधान है। याद रखिएगा कि नागरिकता जो लेके गया दोस्तों ये भाग दो में किया गया। याद रखिएगा कि भाग दो में किसका उल्लेख किया गया? नागरिकता। याद रखिए भाग एक में क्या है दोस्तों? संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र है, ठीक है, संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, ठीक है, राज्य क्षेत्र दोस्तों ये किसमें है? ये दोस्तों भाग एक में याद रखिएगा। अनुच्छेद कहां से कहां तक? तो अनुच्छेद दोस्तों याद रखिएगा आर्टिकल जो है आर्टिकल एक से लेकर दोस्तों आर्टिकल एक से लेकर चार तक है दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं भाग दो में क्या है दोस्तों? नागरिकता, ठीक, क्या है? नागरिकता है दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। भाग दो में क्या है? नागरिकता। आर्टिकल की अगर बात करते हैं अनुच्छेद, याद रखिएगा अनुच्छेद पांच से लेकर दोस्तों अनुच्छेद बारह तक है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दोस्तों भाग तीन में क्या है? मौलिक अधिकार। क्या है दोस्तों? मौलिक जो अधिकार का जो उल्लेख किया गया है, मौलिक अधिकार की अगर बात करते हैं दोस्तों, ये मौलिक अधिकार का जो उल्लेख है ये दोस्तों अनुच्छेद कहां से कहां तक?
सॉरी दोस्तों, अगर बात करते हैं यहाँ पे पाँच से ग्यारह तक है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, पाँच से ग्यारह तक दोस्तों क्या है, पाँच से ग्यारह तक याद रखिएगा, पाँच से ग्यारह तक दोस्तों किसका उल्लेख किया गया है, तो भाग दो में नागरिकता उल्लेख पाँच से ग्यारह तक, और मौलिक अधिकार दोस्तों बारह से लेकर पैंतीस तक, याद रखिएगा अनुच्छेद यानी आर्टिकल बारह से लेकर, ठीक है, आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक दोस्तों किसका उल्लेख किया गया है, तो मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया दोस्तों। भाग चार में क्या है, तो नीति निर्देशक तत्व है, ठीक है, याद रखिएगा नीति निर्देशक तत्व, ठीक है, नीति निर्देशक तत्व का जो उल्लेख किया गया है ये अनुच्छेद याद रखिएगा आर्टिकल जो है आर्टिकल 36 से इक्यावन तक, ठीक है, 36 से इक्यावन तक दोस्तों किसका उल्लेख किया गया है आर्टिकल में, तो नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख किया दोस्तों, याद रखिएगा। भाग एक में क्या है, संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, आर्टिकल एक से लेकर एक, एक से चार तक। भाग दो में क्या है दोस्तों, नागरिकता है, अनुच्छेद पांच से लेकर अनुच्छेद ग्यारह तक। भाग तीन में क्या है दोस्तों, मौलिक अधिकार है, आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस तक, ठीक है। और भाग चार में क्या है दोस्तों, नीति निर्देशक तत्व है, जिसका जो उल्लेख किया गया अनुच्छेद छत्तीस अनुच्छेद इक्यावन तक इसका उल्लेख किया गया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों। मौलिक अधिकार कितने दोस्तों, तो वर्तमान में मौलिक अधिकार सिक्स है, पहले कितना था, सात था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम हम लोग। अगला सवाल है दोस्तों इकतीस नंबर सवाल देखिएगा। इकतीस नंबर सवाल आपके सामने क्या कर रहा है कि पाश्चुरीकरण की खोज किसने किया था दोस्तों, याद रखिएगा तो लुई पास्चर ने, ठीक है, लुई पास्चर ने दोस्तों रेबीज टीका खोज किया था, याद रखिएगा कि रेबीज के टीका खोज किसने किया था, तो रेबीज के टीका, ठीक है, रेबीज के टीका खोज किया था लुई पास्चर ने। और लुई पास्चर ने दोस्तों पाश्चुरीकरण की भी खोज किया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो लुई पास्चर ने पाश्चुरी पाश्चुरीकरण का खोज कब किया था, अठारह में किया था। कब किया था, अठारह सौ चौसठ दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं एडवर्ड जेनर के बारे में, तो चेचक का टीका खोज किसने किया था, तो चेचक के टीका, ठीक है, चेचक के टीका खोज किया था दोस्तों एडवर्ड जेनर ने, याद रखिएगा। रॉबर्ट हुक ने दोस्तों कोशिका का खोज किया था, ये आपको ध्यान रखना है कि कोशिका खोज किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने। और कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है, तो साइटोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है, साइटोलॉजी जो दोस्तों ये कोशिका का अध्ययन कहलाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। रॉबर्ट हुक ने कोशिका खोज कब किया था, तो अठारह सौ सोलह सौ सोलह सौ पैंसठ में किया था, ठीक है। ये दोस्तों मृत कोशिका खोज किया था। कौन सी कोशिका, मृत कोशिका खोज किया था दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं जीवित कोशिका खोज किसने किया था, एंटोनी वॉन लुवेकहॉक ने सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में, ठीक है। अगर बात करते हैं तो पाश्चुरीकरण की खोज किसने किया था, लुई पास्चर ने किया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखिएगा, बत्तीस नंबर सवाल देखिए। देखिए दोस्तों बत्तीस नंबर सवाल आपके सामने क्या कर रहा है कि दक्षिण अफ्रीका में प्रवास के दौरान महात्मा गांधी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किए थे, याद रखिएगा। तो किस पत्रिका का प्रकाशन किए थे, तो इंडियन ओपिनियन पत्रिका का प्रकाशन किए थे, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि नवजीवन दोस्तों ये किसकी पत्रिका है, ये दोस्तों महात्मा गांधी की समाचार पत्र है, ठीक है, याद रखिएगा। ये भी दोस्तों महात्मा महात्मा गांधी की पत्रिका है, ठीक है, कौन सा? तो नवजीवन दोस्तों। यंग इंडिया दोस्तों किसकी है? तो ये भी दोस्तों महात्मा गांधी की पत्रिका है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो अच्छा, ये आप सवाल बताइएगा कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका कब गए थे? याद रखिएगा कि महात्मा गांधी जो दक्षिण अफ्रीका गए थे ये कब गए थे? ये आपको ध्यान रखना है कि महात्मा गांधी जो दक्षिण अफ्रीका गए थे ये अठारह सौ तिरानवे को गए थे। कब गए थे? अठारह सौ तिरानवे को, ठीक है। और वापस कब आए थे? तो नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को वापस आए थे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसीलिए दोस्तों नौ जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है भारत में? तो भारतीय प्रवासी दिवस, याद रखिएगा, ठीक है। भारतीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो भारतीय प्रवासी दिवस दोस्तों नौ जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। किस उपलक्ष्य में? तो नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी वापस आए थे भारत, इसीलिए नौ जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो दक्षिण अफ्रीका में प्रवास के दौरान महात्मा गांधी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किए थे? तो इंडियन ओपिनियन पत्रिका का प्रकाशन किए थे। यह सवाल पूछेगा कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका कब गए थे? तो अठारह सौ तिरानवे में गए थे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे, तैतीस नंबर सवाल देखिएगा। तैतीस नंबर सवाल आपके सामने क्या कर रहा है? तैतीस नंबर सवाल आपके सामने है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे दोस्तों? याद रखिएगा तो लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन जो थे क्या थे? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। अच्छा, लॉर्ड कर्जन के बारे में बात करते हैं कि बंगाल विभाजन दोस्तों, ठीक है, बंगाल विभाजन जो हुआ था ये किस काल में हुआ था? बंगाल विभाजन ये उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, बंगाल विभाजन, ठीक है, कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन हुआ था, ये लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ था, ठीक है। अच्छा, बंगाल विभाजन को रद्द कब किया गया था? याद रखिएगा कि बंगाल, ठीक है, बंगाल विभाजन को जो रद्द किया गया था ये आपको ध्यान रखना है, बंगाल विभाजन को जो रद्द किया गया था ये उन्नीस सौ ग्यारह में किया गया था। तो किसके द्वारा किया गया था? याद रखिएगा दोस्तों उन्नीस सौ ग्यारह में जो बाल बंगाल विभाजन रद्द किया गया था लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा उन्नीस सौ ग्यारह में बंगाल विभाजन रद्द किया गया था और बंगाल विभाजन उन्नीस सौ पाँच में लॉर्ड कर्जन के द्वारा हुआ था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। लॉर्ड कैनिंग दोस्तों याद रखिएगा कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुआ था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ये किसके काल में हुआ था? ये आपको ध्यान रखना है, ये लॉर्ड कैनिंग के काल में ही हुआ था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। आइए दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे, यहाँ पे समझिएगा, देखिए भारत का अगर बात करते हैं कि भारत का अंतिम वायसराय कौन था दोस्तों? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे, ठीक है, याद रखिएगा कि भारत का अंतिम वायसराय कौन थे? Lord Mountbatten. स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी थे। कौन थे? सी राजगोपालाचारी। दोस्तों याद रखिएगा कि स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय। और अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? सी राजगोपालाचारी थे, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है कि भारत का प्रथम वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग। ये आपको ध्यान रखना है कि भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग थे, भारत का प्रथम वायसराय। और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? वारेन हेस्टिंग, ठीक है, याद रखिएगा कि वारेन हेस्टिंग जो है ये बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल है, भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल आपके सामने क्या कर रहा है देखिएगा दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने है चौंतीस नंबर सवाल देखिएगा, ठीक है। चौंतीस नंबर सवाल का सवाल क्या है आपके सामने कि चीनी यात्री फाहियान किसके दरबार में आया था, ठीक है। चीनी एक यात्री था जिसका नाम था दोस्तों फाहियान, ये मेरे रूप से चीन से आया था, मेरे रूप से भारत आया था दोस्तों। बौद्ध शिक्षा का बौद्ध ग्रहण करने के, बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी लेने के आया था नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है। ये किसके काल में आया था याद रखिएगा दोस्तों, ये चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था, ठीक है। याद रखिएगा कि चीनी यात्री फाहियान जो है ये किसके दरबार में आया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन आया था दोस्तों, तो मेगास्थनीज आया था, याद रखिएगा मेगास्थनीज, ठीक है। मेगास्थनीज जो आया था ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ये कब से कब तक भारत में रहा था, तो 305 ईसा पूर्व से लेकर दोस्तों याद रखिएगा 305 ईसा पूर्व से लेकर दो सौ संतानवे ईसा पूर्व तक भारत में रहा था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चंद्रगुप्त मौर्य दोस्तों मौर्य वंश का स्थापना किए थे, याद रखिएगा कि मौर्य वंश का स्थापना कब हुआ था, मौर्य वंश का जो स्थापना हुआ था वो 322 ईसा पूर्व में हुआ था, याद रखिएगा 322 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश का स्थापना किए थे। चंद्रगुप्त मौर्य का जो शासनकाल माना जाता है वो कब तक कब, कब से कब तक शासन किए थे, तो 322 ईसा पूर्व से लेकर दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व तक, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। और मेगास्थनीज इन्हीं के दरबार में आया था, चंद्रगुप्त मौर्य दरबार में। मेगास्थनीज के पुस्तक का क्या नाम है, इंडिका। इंडिका जो है मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम है इंडिका, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। हर्षवर्धन, ठीक है, हेनसोंग, याद रखिएगा दोस्तों कि हेनसोंग जो आया था वो हर्षवर्धन के दरबार में आया था, ठीक है, हेनसोंग, ठीक है, याद रखिएगा हेनसोंग जो आया था वो हर्षवर्धन दरबार में आया था। हेनसोंग के पुस्तक का क्या नाम है, सी यू की, ठीक है, सी यू की, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चंद्रगुप्त द्वितीय दरबार में कौन आया था, फाहियान आया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगर बात करते हैं कि महमूद गजनबी दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा कि अलबरूनी, ठीक है, अलबरूनी जो आया था किसके दरबार में आया था, अलबरूनी, याद रखिएगा दोस्तों अलबरूनी जो आया था ये महमूद गजनबी के दरबार में आया था, ठीक है। अच्छा, अलबरूनी के पुस्तक का क्या नाम है दोस्तों, किताब उल हिंद, अभी बताए थे, किताब उल हिंद या तहकीक हिंद, किताब उल हिंद या फिर तहकीक हिंद दोस्तों, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, किताब उल हिंद या तहकीक हिंद, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो सवाल क्या था कि चीनी यात्री फाहियान किसके दरबार में आया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय दरबार में आया था। महमूद गजनबी दोस्तों, ठीक है, अलबरूनी के दरबार में कौन आया था, या सॉरी अलबरूनी किसके दरबार में आया था, महमूद गजनबी के, ठीक है। हेनसोंग हर्षवर्धन के दरबार में आया था, याद रखिएगा मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखेंगे।
पैंतीस नंबर सवाल देखिए, पैंतीस नंबर सवाल आपके सामने है, एटीपी, एटीपी का निर्माण कहाँ होता है दोस्तों? याद रखिएगा ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? Power house of the cell कहा जाता है, याद रखिएगा power, power house of the cell, ठीक है, किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहा जाता है। लाइसोसोम याद रखिएगा आत्मघा, याद रखिएगा दोस्तों आत्मघाती थैली किसे कहा जाता है? आत्मघाती थैली, ठीक है, किसे कहा जाता है? तो लाइसोसोम को आत्मघाती थैली भी कहा जाता है, याद रखिएगा। राइबोसोम को दोस्तों प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, याद रखिएगा। प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? प्रोटीन की फैक्ट्री, तो फैक्ट्री अगर बात करते हैं प्रोटीन की फैक्ट्री, तो याद रखिएगा राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री, लाइसोसोम को आत्मघात, आत्मघाती थैली कहा जाता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहा जाता है, याद रखिएगा। एटीपी का निर्माण कहाँ होता है? तो एटीपी का जो निर्माण होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, एडोसिन ट्राइफॉस्फेट जो होता है वो एटीपी का फुल फॉर्म होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे, छत्तीस नंबर सवाल देखिएगा। छत्तीस नंबर सवाल आपके सामने है कि राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को, याद रखिएगा, ठीक है, उनतीस अगस्त को दोस्तों याद रखिएगा ध्यान ध्यानचंद, ठीक है, याद रखिएगा। अगर बात करते हैं कि ध्यानचंद जो, याद रखिए दोस्तों, ध्यानचंद के याद में ही उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। दस दिसंबर को दोस्तों कौन सा दिवस मनाया जाता है? मानवाधिकार दिवस, ठीक है, मानवाधिकार दिवस ये कब मनाया जाता है? तो दस दिसंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा। बारह अगस्त को दोस्तों राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, ठीक है, सॉरी अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस दोस्तों याद रखिएगा, ये अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बारह अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। और राष्ट्रीय युवा दिवस दोस्तों याद रखिएगा, राष्ट्रीय जो युवा दिवस मनाया जाता है वो बारह जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है, राष्ट्रीय युवा दिवस बारह जनवरी को, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बारह अगस्त को। अच्छा, सात अगस्त को दोस्तों भाला फेंक दिवस, ठीक है, याद रखिएगा कि भाला फेंक दिवस कब मनाया जाता है? तो भाला फेंक दिवस जो मनाया जाता है ये मेन रूप से सात अगस्त को मनाया जाता है। उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस, दस दिसंबर को मानवाधिकार दिवस, बारह अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, राष्ट्रीय युवा दिवस बारह जनवरी को, ठीक है, भाला फेंक दिवस सात अगस्त को, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, बारह अगस्त को एक और दिवस मनाया जाता है, हाथी दिवस, ठीक है, हाथी दिवस कब मनाया जाता है? हाथी दिवस वो भी दोस्तों बारह अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, सैंतीस नंबर सवाल देखिए। सैंतीस नंबर सवाल आपके सामने क्या है? सैंतीस नंबर सवाल है कि भारत का वाटरमैन किसे कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो आपको ध्यान रखना है राजेंद्र सिंह को, ठीक है, राजेंद्र सिंह को दोस्तों भारत का वाटरमैन कहा जाता है। डॉक्टर सलीम अली को दोस्तों बर्डमैन कहा जाता है, याद रखिएगा कि बर्डमैन किसे कहा जाता है, तो डॉक्टर सलीम अली को बर्डमैन कहा जाता है। सुंदरलाल बहुगुणा दोस्तों चिपको आंदोलन से संबंधित है, ठीक है, याद रखिएगा कि चिपको आंदोलन से संबंधित कौन है? सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले बात करेंगे कि भारत का वाटरमैन किसे कहा जाता है? राजेंद्र सिंह को, और डॉक्टर सलीम अली को बर्डमैन कहा जाता है, और सुंदरलाल बहुगुणा दोस्तों ये चिपको आंदोलन से संबंधित है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखिएगा, अड़तीस नंबर सवाल देखिए दोस्तों, अभी हम बात किए थे अड़तीस नंबर सवाल फिर से डिस्कस कर लेते हैं। अड़तीस नंबर सवाल है कि कर्क रेखा किस नदी के को दो बार काटती है? तो कर्क रेखा दोस्तों माही नदी को दो बार काटती है, ये आपको ध्यान रखना है। कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से गुजरती है दोस्तों। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। राज्य देख यहाँ पर नाम लिख देते हैं, ठीक है। सबसे पहला है गुजरात, याद रखिएगा गुजरात। दूसरा क्या जाएगा दोस्तों? गुजरात, राजस्थान, गुजरात राजस्थान, ठीक है। तीसरा क्या जाएगा दोस्तों? गुजरात राजस्थान मध्य प्रदेश यानी एमपी, गुजरात राजस्थान मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ठीक है, छत्तीसगढ़, गुजरात राजस्थान मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़, झारखंड, याद रखिएगा दोस्तों झारखंड, पश्चिम बंगाल, ठीक है, गुजरात राजस्थान मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ झारखंड पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। सातवां क्या हो जाएगा? त्रिपुरा, और आठवां क्या हो जाएगा दोस्तों? मिजोरम, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी टोटल आठ राज्य से गुजरती है, यानी कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, गुजरात राजस्थान मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ झारखंड पश्चिम बंगाल त्रिपुरा और मिजोरम। यहाँ सवाल पूछेगा कि इन कर्क रेखा किस राजधानी के निकट से गुजरती है, किस राज्य की राजधानी से निकट गुजरती है? तो झारखंड की राजधानी रांची के नजदीक से गुजरती है दोस्तों ये, ठीक है, ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना। अगर बात करते हैं यहाँ पे समझिएगा कि कर्क रेखा किस नदी को दो बार काटती है, तो माही नदी को दो बार काटती है, ठीक है। यहाँ सवाल पूछेगा कि भूमध्य रेखा, ठीक है, यानी विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा दोस्तों याद रखिएगा, भूमध्य रेखा इसे या फिर इसी को बोलते हैं विषुवत रेखा, ठीक है, विषुवत रेखा दोस्तों याद रखिए दोस्तों, विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा ये कांगो नदी को दो बार काटती है। और दोस्तों मकर रेखा जो है, मकर रेखा, ठीक है, मकर रेखा वो लिम्पोपो नदी को दो बार काटती है, ठीक है। यहाँ से सवाल पूछेगा, सवाल यह पूछेगा कि भूमध्य रेखा को विषुवत रेखा बोलते हैं और भूमध्य रेखा किस नदी को दो बार काटती है? कांगो नदी को। मकर रेखा लिम्पोपो नदी को दो बार काटती है, कर्क रेखा माही नदी को दो बार काटती है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। यहाँ दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है दोस्तों याद रखिएगा, ब्रह्मपुत्र नदी की जो लंबाई है ये उनतीस सौ किलोमीटर है, याद रखिएगा दोस्तों। ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में, यहाँ सवाल पूछता है कि ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश की अगर बात करते हैं कि एपी अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों दिहांग के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ठीक है। और, और ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में दोस्तों, तिब्बत में ये आपको ध्यान रखना है, तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ब्रह्मपुत्र नदी को याद रखिएगा दोस्तों बांग्लादेश में, ठीक है, बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? तो बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखेंगे, उनचालीस नंबर सवाल देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, उनचालीस नंबर सवाल देखिए। उनचालीस नंबर सवाल क्या कर रहा है आपके सामने? उनचालीस नंबर सवाल आपके सामने है कि कौन सा राष्ट्रीय उद्यान असम में नहीं स्थित है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पहले हमको देखेंगे कि कौन सा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है, ठीक है। देखिए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये असम में स्थित है, देहिंग पटके राष्ट्रीय उद्यान ये भी दोस्तों असम में स्थित है, नामदफा नेशनल पार्क दोस्तों ये असम में स्थित नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नामदफा नेशनल पार्क जो है ये अरुणाचल प्रदेश में, याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, एपी यानी कि अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। और मानस राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये भी कहाँ है? असम में है। नामेरी राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये भी कहाँ है? असम में स्थित है, ठीक है। तो याद रखिएगा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, देहिंग पटके राष्ट्रीय उद्यान, मानस राष्ट्रीय उद्यान और नामेरी राष्ट्रीय उद्यान, ये चार जो राष्ट्रीय उद्यान है ये असम में है, ठीक है। अच्छा, असम का पुराना नाम क्या है दोस्तों, याद रखिएगा, तो असम का जो पुराना नाम है वो दोस्तों कामरूप है। क्या है? कामरूप, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। माजुली दोस्तों, माजुली द्वीप, ये ब्रह्मपुत्र नदी जो बनाती है माजुली द्वीप, ये किस राज्य में बनाती है? तो ये असम में बनाती है, ठीक है। माजुली द्वीप कौन सी नदी बनाती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी बनाती है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल आपके सामने है चालीस नंबर सवाल दोस्तों, और आज का लास्ट सवाल। देखिए दोस्तों सवाल है, सवाल क्या कह रहा है कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये दोस्तों लखनऊ में, ठीक है, याद रखिएगा लखनऊ में दोस्तों भारतीय वन अनुसंधान संस्थान है। अगर बात करते हैं कि लखनऊ जो है, याद रखिए दोस्तों कि लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। लखनऊ किस नदी के किनारे है? गोमती नदी के किनारे, आपको ध्यान रखना है। कटक जो है दोस्तों ये महानदी के किनारे स्थित है, महानदी के किनारे स्थित है। अच्छा याद रखिएगा दोस्तों केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय, ठीक है, याद रखिएगा केंद्रीय, ठीक है, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, अनुसंधान संस्थान दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा अनुसंधान संस्थान जो है ये कहाँ स्थित है? केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान ये कटक में है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान मनीला फिलीपींस में स्थित है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। चलिए आगे बात करेंगे, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है देख लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे समझिएगा, देखिए भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है दोस्तों? तो भोपाल में, ठीक है। सवाल क्या है कि भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है? भोपाल, मध्य प्रदेश में, ठीक है। अच्छा, भोपाल गैस कांड कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था, जिसमें मिथाइल आइसोसाइनेट गैस रिसाव हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। भारतीय वन्य जीव संस्थान ये देहरादून में, ठीक है, ये स्थित है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून में है।
हिमालय वन अनुसंधान संस्थान दोस्तों ये भी कहाँ है? तो शिमला में है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। राष्ट्रीय प्राणी उद्यान संस्थान दोस्तों ये नई दिल्ली में स्थित है, ठीक है, राष्ट्रीय प्राणी उद्यान संस्थान ये नई दिल्ली में स्थित है। राष्ट्रीय वनस्पतिक शोध संस्थान दोस्तों ये लखनऊ में है, ठीक है, कहाँ है? लखनऊ में। केंद्रीय आम शोध शोध संस्थान ये दोस्तों लखनऊ में है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे कुछ देख लेते हैं। देखिए दोस्तों बात करेंगे, देखिए भारतीय लाख शोध संस्थान दोस्तों ये रांची में है, ठीक है। केंद्रीय चावल शोध संस्थान अभी हम बात किए थे कटक में है दोस्तों, कटक कहाँ पड़ता है? उड़ीसा, ठीक है दोस्तों। तो हम टोटल दोस्तों चालीस प्रश्नों को डिस्कस कर लिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों। दोस्तों बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, प्लीज़ एक बार इसको ज़बरदस्त तरीके से शेयर कीजिएगा, ठीक है। हम दोस्तों इस बार लाइक रखते हैं दोस्तों, करीब एक हज़ार प्लस लाइक रखते हैं, यानी वन के लाइक, ठीक है, का अनुमान रखते हैं दोस्तों, ठीक है, जाना चाहिए। शेयर कीजिए दोस्तों जबरदस्त जबरदस्त तरीके से, अगर आप सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों तो हम और आपके लिए मेहनत करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।